हाँ भाई, क्या हाल चाल सभी के? जय हिंद एवरीवन, I hope सब ठीक हो गए। सर क्लास लाइव क्यों नहीं ले रहे हो आप, प्रीमियर क्यों डाल रहे हो? बेटा अभी ना एक्चुअली दो तीन दिन के लिए थोड़ा सा मेरे पास एक्स्ट्रा काम है, तो इस वजह से मैं लाइव नहीं ले पा रहा हूँ, इसलिए ये प्रीमियर हो रही है वीडियो। बट चिंता मत करना, सिर्फ एक एक चैप्टर हम प्रीमियर और करूंगा मैं, उसके बाद से मैं दोबारा से लाइव स्टार्ट कर दूंगा, लेकिन आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाए इसलिए ये प्रीमियर कर रहा हूं मैं, ठीक है। टाइमली आपका सिलेबस कंप्लीट मेरे को करवाना है। मैंने आप लोगों से बोला है कि मैं सब ये यूट्यूब पर एकदम बढ़िया तरीके से कराऊंगा, तो बीच में जो मैं ले नहीं पा रहा हूं लाइव क्लास, इसलिए मैं केवल ये वीडियोस प्रीमियर कर रहा हूं दो या तीन चैप्टर की, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली जो चैप्टर नंबर एट रहेगा आपका, जो भक्ति और सूफी मूवमेंट वाला जो चैप्टर है आपका, ठीक है, उस वाले चैप्टर से मैं लाइव क्लास लेना स्टार्ट कर दूंगा। बट प्लीज तब तक के लिए सिर्फ ये दो चैप्टर्स आप मेरे साथ प्रीमियर के रूप में बस देख लो। ऑल्दो कोई भी आपका डाउट रहेगा, आप लोग जैसे ही चैट पे लिखोगे, ठीक है, मैं उसका रिप्लाई आपको चैट में कर सकता हूं, बस मैं वहां लाइव अभी हो नहीं पा रहा हूं। तो जब मैं चैप्टर एट आपको कराऊंगा ना, डिवोशनल पाथ वाला, ठीक है जी, ये वाला चैप्टर मैं बेसिकली आपका लाइव यहां से लाइव में लेना शुरू कर दूंगा। बस तब तक के लिए मेरे साथ बने रहो थोड़ा सा, ठीक है। इसका ये मतलब नहीं है कि मैं छोड़ के जा रहा हूं, नहीं छोड़ के नहीं जा रहा, कॉन्सेप्ट पूरा डिट्टो वही है, सब कुछ सेम टू सेम है, ठीक है। बस यहां तक मेरे साथ बने रहो, ये वाला चैप्टर से हम लाइव स्टार्ट कर देंगे। बस तब तक के लिए आप ये दोनों चैप्टर के लिए बस मेरे साथ प्रीमियर वाली वीडियोस देख लो, ठीक है। <coughs> ये एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट थी आज के लिए। और सर हम क्या पढ़ रहे थे? हम NCERT Class 7 का चैप्टर नंबर सिक्स पढ़ रहे थे, जिसमें आधा पार्ट हमने कल कवर कर लिया था, आधा पार्ट हम आज कवर करेंगे। हमने देखा था कि टेम्पल टाउन्स क्या होते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर्स क्या होते हैं, पिलग्रिमेज सेंटर्स क्या होते हैं, किस तरीके से ये डेवलप हुए, किस तरीके से ये एक दूसरे के साथ कनेक्ट हुए, किस तरीके से इन लोगों ने नेटवर्क स्टेब्लिश किया, ये सब हम देख चुके हैं पिछली क्लास में। आज उसके आगे देखेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमारी क्लास की एक प्रथा है। क्या प्रथा है कि हमें टाइमलाइन बनानी होती है। टाइमलाइन के हिसाब से अगर 250 साल की बात करें, 750 से लेकर 1000 तक, तो यहां पर आपके तीन वंश आपस में लड़ रहे हैं, गुर्जर प्रतिहार, राष्ट्रकूट और पाल। कन्नौज के लिए आपस में लड़ रहे हैं, 250 साल तक लड़ते रहेंगे, उसके बाद इनका पतन हो जाएगा, डिक्लाइन हो जाएगा। फिर क्या होगा, यही गुर्जर प्रतिहार जब डिक्लाइन हुआ तो यहीं से आपकी बहुत सारी राजपूताना स्टेट्स निकल के आई, और क्योंकि भारत के अंदर कोई बहुत बड़ा राजा, कोई बहुत बड़ी पावर है नहीं, तो भारत के ऊपर क्या हो गया, फॉरेन इन्वेजन हो गया, बाहर से अटैक हो गया, जिसमें पहले आपका मोहम्मद बिन कासिम आया, फिर गजनी आया और फिर घोरी आया। आप लोगों के लिए एक सवाल यह है कि जब ये क्लास खत्म होएगी, जब आप ये पढ़ लोगे, तो कमेंट में या चैट में आप लोगों को मेरे को बताना है, क्या बताना है कि सर ये कब कब आए थे, ठीक है। सबसे पहले बताना है, या तो सेंचुरी के कॉन्टेक्स्ट में बता दो कि सर इस वाली सेंचुरी में आए थे, या फिर ईयर के कॉन्टेक्स्ट में बता दो कि भैया कौन से साल के अंदर आए थे और कब गए यहां से, ठीक है। तो ये आपका होमवर्क है, एक बार चेक करना है और चैट में या फिर कमेंट्स में आपको आंसर देना है।
उसके बाद 1206 के अंदर कुतुबुद्दीन ऐबक नाम के व्यक्ति ने, जो कि मोहम्मद गोरी का एक गुलाम हुआ करता था, उसने दिल्ली सल्तनत की स्थापना करी और इसी के अंदर आपके पांच अलग अलग वंश आएंगे, Slave, Khalji, Tughlaq, Sayyid and Lodi. Finally 1526 के अंदर आपकी फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत होगी जिसमें बाबर जीत जाएगा और वो भारत के अंदर क्या करेगा, आपका मुगल डायनेस्टी को एस्टेब्लिश करेगा। अब शुरू के राजा बहुत ही इंपीरियलिस्ट थे, साम्राज्यवादी थे, ताकतवर थे, तो इनके खिलाफ कोई कुछ करने की सोचता भी नहीं था। And at the same time इस पूरे हजार साल के दौरान क्या चल रहा है आपका भक्ति एंड सूफी मूवमेंट साथ में ग्रो कर रहा है। अब जो ये वाला चैप्टर है इसमें हम ऑलरेडी ये अपने टॉपिक्स कर चुके हैं, ठीक है जी, ये वाले हम अपने टॉपिक्स कर चुके हैं। आज इसके आगे बढ़ते हैं, कहां पहुंचे हम, एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पल साउंड और नेटवर्क ऑफ स्मॉल टाउन्स, ये सब देख चुके हैं, ठीक है। आज हमें यहां से देखना है बिग एंड स्मॉल ट्रेडर्स, कुछ कुछ बड़े व्यापारी हैं और कुछ कुछ छोटे व्यापारी हैं, किस तरीके से अपना व्यापार कर रहे हैं, एक जगह रह के कर रहे हैं या एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं, किस तरीके से कर रहे हैं उसके बारे में जानते हैं। जैसे आप लोगों ने एक बेटा सब सुना होगा बंजारा, हाँ सर सुना है सर, बंजारा तो गाना भी बहुत अच्छा है सर, जैसे बंजारे को घर, हाँ एक विलन मूवी का, हाँ वो वाला ही लगा लो, जैसे बंजारे को घर, बंजारे लोग एक जगह से दूसरी जगह घूमते हैं। ये एक ऐसी ट्रेडर कम्युनिटी है, एक ऐसी व्यापार व्यापार व्यापारी संप्रदाय है जो एक जगह से दूसरी जगह जाया करता था, अपना सामान बेचता था। अब चाहे वो बार्टर सिस्टम के तहत हो, चाहे वो कैश या काइंड के रूप में हो। तो बंजारा एक कम्युनिटी हुआ करती थी जो एक जगह से दूसरी जगह जाती थी और बेसिकली ये सामान का खरीद फरोख्त करती थी, बेचती थी। अलाउद्दीन खिलजी ने भी इनको काफी सपोर्ट किया था। तो Banjara are one of the Banjara are one among the trader communities in medieval period. Medieval period के अंदर ये बंजारा कम्युनिटी हुआ करती थी। उसके अलावा एक शब्द आता है बेटा गिल्ड। स्पेशली गिल्ड क्या होता है सबसे पहले ये जानो। देखो uh, जब कई सारे मर्चेंट्स आपस में मिल जाते हैं, कई सारे व्यापारी आपस में मिल जाते हैं, तो क्या करते हैं सर, व्हाट्सएप ग्रुप बना लेते हैं सर। अच्छा, तो उस समय तो था नहीं, तो सर व्हाट्सएप ग्रुप नहीं है तो फिर मीटिंग कैसे करेंगे, तो एक एसोसिएशन बनाना पड़ेगा। हाँ सर, जहां पर सारे व्यापारी आके बैठेंगे, बातचीत करेंगे, कैसे धंधा पानी चलाना है, कितना टैक्स लगाना है, कहां पे कितना सामान भेजना है। हाँ, तो एक वो एसोसिएशन बनाना पड़ेगा ना, एक ऑर्गेनाइजेशन बनानी पड़ेगी। तो उसी ऑर्गेनाइजेशन को बोलते हैं बेटा गिल्ड, ठीक है। एंशिएंट टाइम में जब आपकी हड़प्पा संस्कृति हुआ करती थी, उस टाइम पर भी आपके गिल्ड्स हुआ करते थे और उस टाइम पर इनको बोलते थे बेटा श्रेणी, S H R E N I, श्रेणी बोला जाता था उस टाइम पर इनको। ये आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है। तो गिल्ड्स को ही श्रेणी बोला जाता है। बेसिकली क्या है, मर्चेंट्स का एक ये समुदाय है, ठीक है। Specially horse traders formed association with headman who negotiated on their behalf with warriors who bought horses. तो ऐसे ही एक इसमें जो गिल्ड था, एक एसोसिएशन था जो बेसिकली घोड़ों का व्यापार करता था, वो काफी इंपॉर्टेंट हुआ करते थे, ठीक है। तो जिसको जिसको भी घोड़ा खरीदना होगा तो ये वो इनके पास आएंगे और नेगोशिएशन करेंगे। नेगोशिएशन मतलब, अरे सर मैं एक बार सीपी गया, वहां पे एक आदमी ने मेरे, मेरे को एक बैग, बैग पसंद आया, ठीक है, साइड बैग लैपटॉप वाला। तो मैंने उससे कहा भाई साहब बैग कितने का दिया? उसने मेरे को बोला सर फोर्टी एट हंड्रेड का बैग है ये।
<laughs> तो मैं तो भाई, मैंने कहा भाई अड़तालीस सौ का बैग लूंगा, इतने में तो पता नहीं कितने बैग खरीद लूंगा मैं। फिर बाद में जब मैं उससे बातचीत हुई और अचानक से मेरी माता की आत्मा मेरे अंदर आ गई, मैंने कहा नहीं भाई इससे तो कम करना पड़ेगा, अड़तालीस सौ रुपए तो नहीं दूंगा। वो बैग मेरे को चार सौ रुपए में दे दिया यार उसने। बार्गेनिंग पावर, इसे ही बोलते हैं नेगोशिएशन। पहले अड़तालीस सौ बोला, फिर बोला नहीं चार हजार, फिर बोला नहीं छह सौ, फिर बोला नहीं, मैं कहा भाई मैं बाहर से खरीद लूंगा कहीं रहने दे। तो कह रहा अच्छा चार सौ में ले जाओ। इसे ही कहते हैं नेगोशिएशन, इसे ही कहते हैं बार्गेनिंग पावर। ठीक है, हमारी माताओं बहनों में तो बहुत होती है। तो, तो होता क्या था इस गिल्ड के साथ जो आपका जो घोड़ों का व्यापार करता था, ये काफी बेसिकली इंपॉर्टेंट हुआ करते थे उस टाइम पर। ठीक है, they usually travelled in caravans. Caravans मतलब क्या होता है सर? वो आपने देखा होगा जब मूवीज वूवीज के अंदर बहुत सारी बुलक कार्ट्स जो होती हैं वो जारी होती हैं। हाँ सर जा तो रही होती है, एक साथ जारी होती है। हाँ सर एक साथ जारी होती है। उनके अंदर उनका सामान भी रहता है। हाँ सर सामान भी रहता है। बेस्ट एग्जाम्पल क्या है सर? धन्नो। धन्नो ये कौन है? अरे शोले पिक्चर देखी है? हाँ देखी है। बसंती की धन्नो नहीं थी? हाँ थी। तो वो क्या करती थी? यही तो करती थी वो, तांगे के अंदर क्या करती, सामान बेचती थी, लोगों को इधर उधर लेके जाती थी। तो बेटा जब ऐसी बहुत सारी तांगे वाले जब साथ में जाते हैं सामान वगैरह बेचने के लिए, तो उसको बोलते हैं कारवां। क्या बोलते हैं? कारवां। ये मैं Amazon म्यूजिक कारवान की बात नहीं कर रहा हूं, क्योंकि एक सेम नाम से रेडियो भी आता है अमेज़न का, तो उसकी बात नहीं कर रहा हूं। कारवां मतलब जहां पर ये जो जो बंजारे लोग होते हैं बेसिकली ये कारवां में चलते हैं, एक साथ इनकी बहुत सारी बैलगाड़ियां तांगे साथ में जाते हैं, एक जगह से दूसरी जगह सामान वगैरह अपना बेचते हैं। ठीक है, तो ये कारवां में ट्रेवल करते थे and form guilds to protect their interest, और ये एसोसिएशन बनाते थे ताकि इनका इंटरेस्ट बना रहे और इनका व्यापार बढ़िया तरीके से चलता रहे, पैसा वैसा आता रहे। The most famous guild in South India in eighth century were Manigram and Nanadesi. तो इसी तरीके से एट्थ सेंचुरी के अंदर हमने ये देखा कि साउथ इंडिया के अंदर ऐसे ही गिल्ड्स, ऐसे ही एसोसिएशन में जो सबसे इंपॉर्टेंट जिनका नाम निकल के आया वो थे आपके मनीग्राम एंड नानादेसी। ये क्या है? ये गिल्ड्स है, एसोसिएशन है मर्चेंट्स के, व्यापारियों के। जैसे आज के टाइम पर इसका बेस्ट एग्जांपल क्या हो सकता है सर? आपने नाम सुना होगा बेटा, आ, हाँ FICCI, FICCI, F I C C I, F I C C I. FICCI Bharat के अंदर एक ऑर्गेनाइजेशन है जहां पर बड़े बड़े जो आपके उद्योगपति होते हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट होते हैं, वो बैठ के मीटिंग करते हैं। ठीक है, तो क्या नाम है, फिक्की भी एक टाइम, आज के टाइम पर आपका क्या है, एक गिल्ड है, एक एसोसिएशन है व्यापारियों का। जैसे जब ब्रिटिश भारत के अंदर आए थे तो उस टाइम पर एक और गिल्ड हुआ करता था जिसको बोलते हैं क्या, बीसीसी। इसको बोला जाता था Bombay chamber of commerce, Bombay chamber of commerce. तो ब्रिटिशर्स के टाइम पर जब भारत के अंदर बहुत सारे रजवाड़े हुआ करते थे तो वो सारे क्या करते थे, वो भी तो व्यापार करते थे बेसिकली, राजा वगैरह लोग। तो उसी उन्हीं सब राजकुमारों ने मिलकर, जो राजाओं की औलादें हुआ करती थी, उन्हीं सब राजकुमारों ने मिलकर बेसिकली एक एसोसिएशन बनाया जिसको बोलते हैं बॉम्बे चैम्बर ऑफ कॉमर्स। ये क्या है, ये एक, एक व्यापारियों का एक समूह है एक, ठीक है।
These guilds traded extensively both within the peninsula and with Southeast Asia and China. तो ये जो गिल्ड्स है इन्हीं की मदद से ये लोग भारत के इंटरनल पार्ट्स के अंदर भी अपना सारा व्यापार चला रहे हैं और भारत के बाहर भी सामान को एक्सपोर्ट कर रहे हैं। जैसे कहां कहां पर, साउथ ईस्ट एशिया, जैसे आपका जो थाईलैंड हो गया, म्यांमार हो गया, आपका आ, क्या नाम है आपका वियतनाम हो गया, लाओस हो गया, ठीक है, इस वाले रीजन में आपका बेसिकली ये व्यापार कर रहे हैं और चाइना के साथ भी इनका व्यापार चल रहा है। तो ये गिल्ड्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले रहता है, ठीक है। Trading communities and traded items. अब ये कौन सी कौन सी कम्युनिटीज हुआ करती थी, कौन कौन से समुदाय थे जो ये बेसिकली ट्रेड करते थे और क्या क्या सामान ट्रेड करते थे। तो उसी के अंदर एक आपका एग्जांपल दे रखा है, चेटियार एंड मारवाड़ी ओसवाल। चेटियार एंड मारवाड़ी ओसवाल एक ऐसे समुदाय हुआ करते थे, were the principal trading groups of the country. पूरी कंट्री के अंदर चेतियार्स और जो मारवाड़ी ओसवाल थे ये बहुत इंपॉर्टेंट हुआ करते थे। जैसे मर्चेंट गिल्ड्स में हमने बात करी थी एट सेंचुरी में मनीग्राम और नाना देसी की, ऐसे ये लोग भी इंपॉर्टेंट हुआ करते थे। उसके बाद Gujarat traders including Hindu Baniyas and Muslim Bohras traded extensively on the ports of Red Sea, Persian Gulf, Eastern Africa, South East Asia and China. तो बेसिकली भारत के अंदर जो गुजरात वाला रीजन है वहां पर आपके हिंदू बनिए लोग हुआ करते थे और मुस्लिम बोहरा लोग हुआ करते थे, कम्युनिटी हुआ करती थी जो ये सारा का सारा व्यापार चला रही है, इंपॉर्टेंट हुआ करते थे। कहां कहां व्यापार कर रहे हैं, चाहे आप ईस्टर्न साइड में चले जाओ, चाहे आप वेस्टर्न साइड में चले जाओ, जहां पर देश है वहां पहुंच जाएंगे व्यापार करने के लिए, ठीक है। जैसे एंशिएंट टाइम में हड़प्पा वाले चले गए थे मेसोपोटामिया अपनी नाव पर छैया छैया करते हुए, ठीक है। तो पर्शियन गल्फ हो गया, ईस्ट अफ्रीका हो गया, साउथ ईस्ट एशिया, चाइना हो गया, यहां पर ये सारे के सारे व्यापारी लोग अपना बढ़िया से धंधा पानी सेट करके बैठे हुए थे। आज भी गुजरात के अंदर मोस्टली लोग बिजनेस को प्रेफर करते हैं इसी वजह से, ठीक है। Town on west coast were home to Arab. अब ये जो जो कोस्टल एरिया होता है, जो वेस्टर्न कोस्टल एरिया है, वेस्टर्न कोस्टल एरिया मतलब आपका कौन सा हुआ, जो आपका गुजरात बॉर्डर हो गया, महाराष्ट्र बॉर्डर हो गया, कर्नाटक बॉर्डर हो गया, केरल बॉर्डर हो गया, गोवा हो गया, ठीक है। ये वेस्टर्न कोस्टल बॉर्डर्स है सारे के सारे, ठीक है, तटीय क्षेत्र है सारे के सारे। तो यहां पर आपके अरब लोग ज्यादा रहते थे यहां पर, ठीक है, अरब जो व्यापारी हुआ करते थे वो ज्यादा रहते थे। और केरल के अंदर उनको बोला जाता था Marakkars, M A R A K K A R S. ये मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि जब पोर्चुगीज भारत के अंदर आएंगे तो वो सबसे पहले इसी कम्युनिटी के साथ लड़ाई करते हैं, मरक्कर, ठीक है, M A R A K K A R, Marakkars community हुआ करती थी। ये बेसिकली अरब लोग हुआ करते थे जो नीचे पूरा का पूरा ट्रेड एंड कॉमर्स संभालते थे, ठीक है। उसके बाद <clears throat> Persian, Chinese, Jewish, Syrian Christian traders, बहुत सारे भारत के अंदर आपके ट्रेडर्स आते थे और यहाँ अपने कोस्टल एरिया के अंदर रह के अपना व्यापार वगैरह चलाते रहते थे, ठीक है। Indian spices and clothes were sold in Red Sea port. Red Sea वाला जो पोर्ट है आपका, जो आपका जैसे सऊदी अरेबिया वाला जो रीजन है, ओमान देश आता है जहां पर, वहां पर रेड सी है, हाँ सर वो तो हमने सुना है। तो वहां वाले रीजन में भी ये सारा का सारा अपना धंधा पानी सेट करके बैठे हुए हैं, ठीक है। और वहां पर हमें बहुत सारे इंडियन मसाले इसके मर्चेंट मिलेंगे जो मसालों का व्यापार कर रहे हैं, कपड़ों का व्यापार कर रहे हैं, तो वहां पर भी अपना दुकान खोल के बैठे हुए हैं कि भैया एक तो हम फ्रेंचाइजी भारत के अंदर खोलेंगे और एक फ्रेंचाइजी ओमान के अंदर खोलेंगे, एक वहां खोल देंगे, एक वहां खोल देंगे, जैसे मैकडोनल्ड्स है, हाँ सर बर्गर तो बढ़िया है, तो एक ही जगह थोड़ी ना है मैकडोनल्ड, उसकी अलग अलग जगह आपको फ्रेंचाइज भी देखने को मिलती है। तो ये लोग भी ऐसे ही थे भैया एक दुकान यहाँ है, एक गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स यहाँ है, एक गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स ओमान में खोल देंगे। इस तरीके से व्यापार चल रहा है, ठीक है। और फिर वहीं के थ्रू क्या होता था, अब इस वाले देखो काम करता हूं फिगर पे ही बना देता हूं। जैसे ये आपका प्यारा भारत है, हाँ सर ये तो प्यारा भारत है, यहां से आपका साउथ ईस्ट एशिया हो गया पूरा, और यहां से जब आप जाओगे, ठीक है, ये आपका अरेबियन पेनिनसुला हो गया पूरा, हाँ सर, और फिर यहां से आपका अफ्रीकन कॉन्टिनेंट शुरू हो जाता है। तो यहां पर बेटा आपका रेड सी वाला जो एरिया आता है ना, रेड सी वाला एरिया ये वाला, ठीक है, यहां पे इटालियन मर्चेंट्स रहते थे बहुत सारे, इटली के बहुत सारे यहां पर व्यापारी रहते थे, जो क्या करते थे, यहां भारतीयों से सामान खरीदते थे और फिर इटली वाले मर्चेंट यहां से सामान लेके यूरोप चले जाते थे और फिर यूरोप के अंदर व्यापार होता था। तो इस तरीके से भारत का सामान यूरोप पहुंचाया जाता था, ठीक है, चाहे वो आप रेड सी वाले एरिया से पहुंचा दो, चाहे वो आप यहां लैंड वाले एरिया से पहुंचा दो, लेकिन ये काम कर कौन रहा है, इटालियन मर्चेंट, जो इटाली जो इटली के व्यापारी होते थे वो ये काम करते थे, ठीक है। I hope ये क्लियर होगा आपको। <coughs> उसके बाद reach to European markets with high profits. तो ऑब्वियसली भारत से सामान जा रहा है और यूरोप में उसको ज्यादा दामों पर बेचा जाता था, तो ये लोग खूब पैसा छाप रहे थे, अरबी लोग भी पैसा छाप रहे थे और इटली के मर्चेंट भी पैसा खूब छाप रहे थे, पूछो ही मत मतलब, ठीक है। Spices grown in tropical climate, like tropical climate मतलब देखो ये आपका भारत है, ये आपका भारत है, हाँ सर भारत है, बीच में क्या है सर, वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है सर, वो तो हमें पता है। इसके ऊपर वाला जो रीजन होता है बेटा उसको बोलते हैं टेम्परेट, और इसके जो नीचे वाला रीजन होता है बेटा उसको बोलते हैं ट्रॉपिकल। तो जो मसाले ट्रॉपिकल रीजन में उगाए जाते थे उसकी बहुत डिमांड रहती थी, जैसे आपका सिनेमन हो गया, सिनेमन मतलब इलायची हो गया, दूसरा आपका पेपर हो गया, काली मिर्च हो गया। तो ये मसाले बहुत चलते थे जो भारत से बेसिकली यूरोप और अरेबिक नेशन के अंदर भेजे जाते थे यहां से, ठीक है। तो वही आपकी लाइन लिखी हुई है क्या कि spices grown in the tropical climate, pepper, cinnamon, nutmeg, dried ginger, ये सारी की सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हुआ करती थी यूरोपियन कुकिंग स्टाइल्स के लिए, इसीलिए भारत के सामान की इतनी ज्यादा डिमांड थी, भैया हमें तो काली मिर्च चाहिए, काली मिर्च चाहिए, लेके आओ लेके आओ लेके आओ। और इसी काली मिर्च के चक्कर में क्या होगा सर, यूरोपियंस भारत आ जाएंगे और क्या होगा सर, पोर्चुगीज आएगा, डच आएगा, ब्रिटेन आएगा, फ्रांस आएगा, और फिर भारत की मॉडर्न हिस्ट्री शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो कहानी देखो तुम यार, कितना मजा आता है, एनसीईआरटी कितनी बढ़िया किताब है ना यार, ऐसी कहानी होती है, ठीक है। तो ये खैर ये स्पाइसेस वगैरह बहुत इंपॉर्टेंट हुआ करते थे, और जो कपड़ा हुआ करता था हमारा कॉटन, रेशम का कपड़ा, मजलिन कहते हैं जिसको इंग्लिश में, ठीक है, muslin, M U S L I N, muslin, तो बहुत इंपॉर्टेंट हुआ करता, यूरोप में बहुत डिमांड हुआ करती थी हमारे कपड़ों की। तो यहां पर छोटे व्यापारी हो, बड़े व्यापारी हो, बेसिकली वो क्या कर रहे हैं, हर चीज में अपना धंधा पानी चला रहे हैं और भारत का इकोनॉमिक डेवलपमेंट बढ़िया रूप से चल रहा है यहाँ पर।
I hope ये पॉइंट क्लियर होगा आपको। अब यहाँ पे जैसे इंपॉर्टेंट अगर मैं आपको वर्ड्स बताऊं क्या क्या हो सकते हैं, तो बंजारा कम्युनिटी के बारे में बात की जा सकती है, गिल्ड्स को श्रेणी बोला जाता है, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है। इसके अलावा एक मैंने वर्ड, वर्ड आपको बताया मरक्कर्स, ये वो कम्युनिटी है जो नीचे केरल के बॉर्डर पर रहती थी, ठीक है, यही वो कम्युनिटी है जो सबसे पहले पोर्चुगीज के साथ लड़ाई करेगी। <coughs> और आप क्या याद रख सकते हो इसमें से, जो व्यापार हो रहा है अलग अलग कम्युनिटीज कर रही हैं, जैसे आपका चेटियार और मारवाड़ी कहां कर रहे हैं, ये पूरी कंट्री में इनका इंपॉर्टेंट नाम हुआ करता था। ऐसे ही आपके हिंदू बनिया, मुस्लिम बोहराज हो गए, ये लोग अपना व्यापार चलाए जा रहे हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हो सकते हैं उसके। उसके बाद अगला टॉपिक आता है craft in town. Craft in town का क्या मतलब होता है कि सर वो घड़े बना देंगे, उनके ऊपर नक्काशी कर देंगे, मजा आ जाएगा देखने में। तो क्राफ्ट मतलब आर्ट एंड कल्चर को डेवलप करना, ठीक है। किस चीज के ऊपर क्राफ्ट कर सकते हो, या तो स्टोन के ऊपर कर सकते हो, मेटल्स के ऊपर कर सकते हो। सर वो शादी करनी थी, वैलेंटाइन डे था, तो मैंने अपनी गर्लफ्रेंड को अंगूठी दी, मेरी वैलेंटाइन बन जाओ। तो अब अंगूठी जो है वो आप चूज करोगे ना ढंग से, जो अच्छी लगेगी देखने में। इसके ऊपर तो एक ही डायमंड है, इसके ऊपर तो अमेरिकन डायमंड लगा हुआ है, तो वही तो है क्राफ्ट, वही तो है आर्ट एंड क्राफ्ट। तो किस तरीके से वो चीजें डेवलप हो रही हैं जो लोगों को पसंद आती थी देखने में। जैसे आप देख लो, आप अपने घर की माताओं बहनों को एक बार बस किसी गोल्ड की दुकान पे ले जाओ, ज्वेलर की शॉप पर, भाई साहब ऐसी आंखें खुल जाती है ना सबकी, पूछो मत, ये भी पसंद आ रहा है, वो भी पसंद आ रहा है, वो भी पसंद आ रहा है। क्यों? अलग अलग डिजाइन है सबके, मजा आ रहा है देखने में उसको कि भैया ये तो हमें चाहिए चाहिए। तो इस तरीके से बेसिकली क्राफ्ट टाउन के अंदर डेवलप होता है। उसी के अंदर आपका एक एग्जांपल दे रखा है Bidri inlay work. Bidri inlay work का क्या मतलब होता है? The craft person of Bidar. Bidar बेटा जगह का नाम है, ठीक है, बीदर एक जगह का नाम है जो कि आपकी महाराष्ट्र वाले रीजन में आती है, महाराष्ट्र वाले जगह में बीदर जगह आती है। Were so famed for their inlays work in copper and silver that it came to be called as Bidri. होता क्या है, बिदरी बिदार नाम की जगह है। अब वहां पर जो भी ये आर्टिस्ट लोग रहा करते थे, जो कॉपर के बहुत सारे यूटेंसिल्स, मतलब कॉपर के जितने भी तुम्हारे आइटम्स हुआ करते थे, उसके ऊपर अलग अलग तरीके से नक्काशी कर रहे हैं, ठीक है, अलग अलग तरीके से आपकी नक्काशी कर रहे हैं ये लोग बेसिकली। और ये काफी अच्छी तरीके से करते थे, तो मजा आता था देखने में। तो इनले का मतलब होता है जहां पर आप क्या करते हो, एक प्लेन सरफेस है और उस पर आप धीरे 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 उनको जो भी आपको डिजाइन बनाना है आप थोड़ा सा ठोकोगे उसको तो वो नीचे धस जाएगा, ठीक है। जैसे ये बोर्ड है एक, ठीक है, मेरे से कहना मत करने के लिए कि सर करके दिखाओ। अब मैं अगर यहां पर तेज से थोड़ा मार दूंगा तो क्या होगा, ये थोड़ा सा हिस्सा अंदर चला जाएगा, हाँ चला तो जाएगा, स्क्रीन भी टूट जाएगी। तो ऐसे ही अगर कोई मेटल सरफेस है, आप उसके ऊपर थोड़ा सा ठोकोगे कील से या किसी भी चीज से, तो वो उतना एरिया अंदर हो जाता है, अंदर की तरफ धस जाता है। हाँ, तो उसी तरीके से आपकी अलग अलग डिजाइन बनाए जाते थे। तो बिदरी वाले इतने बढ़िया डिजाइन बनाते थे कि इनके नाम पर ये अलग से आर्ट फॉर्म ही चल गया, बिदरी इनले वर्क। इनले का यही मतलब होता है कि जो भी आपके कॉपर और सिल्वर के जो भी मेटल्स हैं उसके ऊपर आप बेसिकली क्या हो, अलग अलग तरीके से नक्काशी कर रहे हो, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट हुआ करते थे ये। उसके बाद द पंचाल्स और Vishwakarma community consisting of goldsmith, bronzesmith, blacksmith, mason and carpenters were essential to the buildings of temple. मतलब अब सर जो भी हमारे मंदिर बने, हमने पिछले दो चैप्टर में पढ़ा, जो भी हमारे मंदिर बने उसमें कितना सारा आर्ट एंड कल्चर का फॉर्म डाला हुआ है, कितने सारी मूर्तियां बनाई है, कितने सारे स्कल्पचर्स बनाए हैं। जैसे हमने कल वाली में पढ़ा था कि भैया जो स्कल्पचर्स कम्युनिटी थी वो सबसे इंपॉर्टेंट थी कहां की, स्वामी मलाई वाले एरिया की, और इन्हीं को स्थपतिस भी बोला जाता था। कल वाली क्लास याद करो, मैंने कहा था पढ़ने के लिए, ठीक है। तो बहुत सारी यहां पर कम्युनिटीज है जो मंदिरों के डेवलपमेंट में मदद करती थी, और इन कम्युनिटीज के अंदर फिर लोग आते थे। कोई लुहार का काम कर रहा है, ठीक है, लोहे का काम कर रहा है तो वो लुहार हो गया, कोई सोने का काम कर रहा है सुनार हो गया, इसी तरीके से सिल्वर स्मिथ हो गया और आपका ब्लैक स्मिथ हो गया जो लोहे का काम करता है, ठीक है। ये सब लोगों को इंपॉर्टेंस हुआ करती थी और यही सब लोग अलग अलग चीजें बनाते थे बेसिकली। तो आर्ट एंड क्राफ्ट का डेवलपमेंट इस तरीके से हुआ। They also placed important role in the construction of palaces, big buildings, tanks and reservoirs. मतलब अब ये जितने भी लोग हैं, क्या ये सिर्फ और सिर्फ मंदिर ही बनाते थे? नहीं, सिर्फ और सिर्फ मंदिर ही नहीं, ये बाकी चीजें भी बनाते थे। राजा ने कह दिया कि भाई साहब मेरी बेटी का बर्थडे है, किटी पार्टी करनी है, जाओ बिल्डिंग बनाओ जाकर, जिसमें तुम्हें बारबी की डॉल लगानी है। तो अब वो बेचारा जो ये सामान जो बनाने वाले हैं सारे के सारे, वो बेचारा नक्काशी करे जा रहे हैं, बिल्डिंग, वो बारबी की डॉल बना रहे हैं, स्कल्पचर कर रहे हैं। जो कारपेंटर है वो लकड़ी की गुड़िया बना के रखे दो, लो हमारी महारानी साहिबा का बर्थडे है भाई। इस तरीके से आर्ट एंड कल्चर का फॉर्म डेवलप हो रहा है, ठीक है। तो ये सिर्फ और सिर्फ मंदिर ही नहीं बनाया करते थे, बाकी रिजर्वायर के अंदर किस तरीके से बनेगा, जहां पर पानी इकट्ठा करेंगे, किस तरीके से आपकी बिल्डिंग्स बनानी है, राजा के घर किस तरीके से बनाए, ये सब चीज ये लोग बेसिकली करते थे। उसके बाद वीवर सच एज सलियार और Kakki Kolars emerged as prosperous community making donations to the temples. Temples, ठीक है जी। तो वीवर्स कम्युनिटी में कल हमने पढ़ी थी क्या, सलिया कम्युनिटी, मैंने कल बताया था एक जो स्वामी मलाई के जगह पर थी। उसी के साथ साथ एक और कम्युनिटी हुआ करती थी वीवर्स वाली, कौन सी, कई कोलार। तो देखो एक और वर्ड आ गया। तो ये दोनों कम्युनिटीज कौन सी है, वीवर कम्युनिटी है जो कपड़ा बुनने का काम करती है। एमर्ज्ड एज प्रॉस्परस कम्युनिटी, इनका काफी इंपॉर्टेंस बढ़ गया और काफी पैसा आने लगा, क्योंकि इनका जो आर्ट एंड क्राफ्ट का जो जो कल्चर था, जो कपड़ा बुनने का स्टाइल था, वो बहुत ही अच्छा था, मजा आता था, फाइन क्लोथिंग एकदम। जैसे सर वो शादियों का सीजन चल रहा है तो फिर क्या करेंगे, कोट वगैरह नहीं सिलवाएंगे, थ्री पीस सूट नहीं सिलवाना, वो शादी में जाना घोड़े में बैठना है, हाँ तो अच्छा कपड़ा चाहिए सर, रेमंड्स का कपड़ा चाहिए हमें, तो रेमंड्स का नहीं, सियाराम का चाहिए हमें तो कपड़ा। तो क्या है, हर एक ब्रांड अपने आप को दिखाने की कोशिश कर रहा है कि हमारा कपड़ा ज्यादा अच्छा है भाई। तो उसी टाइम पर ये तुम्हारे बेसिकली सलियार और कई कोलर्स इंपॉर्टेंट कम्युनिटीज हुआ करती थी जो कपड़ा बढ़िया तरीके से बुनती थी, बढ़िया कपड़े बनाती थी।
और ऊपर से डोनेशन वगैरह भी दिया। अब क्योंकि इनके पास पैसा बहुत आ गया तो मंदिरों में डोनेशन भी कर दिया करते थे। उसके बाद some aspects of cloth making like cotton, cleaning, spinning, dyeing became specialised and independent craft. अब कपड़ा बनाएंगे या जो भी आप सूट बूट बना रहे हो उसके अंदर सर हमें सफेद कपड़ा थोड़ी चाहिए, हमें तो ब्लू चाहिए, हमें तो लाल चाहिए, हमें तो पीला चाहिए, तो अलग अलग कलर भी तो चाहिए। तो उसके लिए डाई का यूज किया जाता है। डाई मतलब जो बेसिकली कलर चेंज कर देता है। तो उस टाइम पर ये नेचुरल डाई बनाया करते थे, अलग अलग जो आपके आ, आ, जो पत्तियां होती हैं, जो फूल होते हैं, उनमें से नेक्टर, उनमें से रस निकाला जाता है, फिर उससे कलर बनाया जाता है और फिर फाइनली वो कपड़ों के ऊपर चढ़ाया जाता है। तो डाइंग कहते हैं इस प्रोसेस को, ताकि कपड़े का रंग चेंज हो सके। कि भैया मेरे पास तो ग्री, मेरे पास तो वो ब्लैक कलर की पैंट है और उसके ऊपर रेड वाली शर्ट अच्छी लगेगी, लेकिन रेड वाली शर्ट ही नहीं है, तो अब क्या करेंगे सर? कुछ नहीं, एक गुलाब लेंगे, उसमें से रस निकाल लेंगे और फिर उसको डाई कर देंगे, तो आ जाएगी लाल शर्ट, क्या दिक्कत है। इस तरीके से काफी इंपॉर्टेंस बढ़ गया इन, इन लोगों का। और प्लस ये काम हर कोई कर भी नहीं सकता, क्योंकि एकदम सटीक चीज, सटीक चाहिए ना हर चीज, रेशो हर एक का सेम होना चाहिए। अब ऐसा हो तुमने पानी ज्यादा मिला दिया और गुलाब कम रह गया हो तो भैया वो तो कलर ही नहीं आ पाया, वो भी तो देखना पड़ेगा। तो इंडिपेंडेंट हुआ करते थे ये, ठीक है, डिपेंडेंट नहीं हुआ हुआ करते थे किसी के ऊपर, भैया हमें आता है हम अपने आप करते रहेंगे। और ब्रिटिशर्स ने इसी चीज का फायदा उठाया, क्योंकि ब्रिटिशर्स को भारत के अंदर फायदा लेना था, तो उन्होंने इन सब के अंगूठे कटवा दिए, इनके जो भी हैंडलूम्स हुआ करते थे, जो चरखा हुआ करता था, बेसिकली स्पिनिंग व्हील हुआ करता था, जो जिससे कपड़ा बुनते थे, वो तोड़ दिए सारे के सारे, ताकि भारत डेवलप ही ना हो सके। तुम देखो ब्रिटिशर्स के आने के बाद भारत इतना गर्त में गया है क्योंकि उन्हें कोई फर्क ही नहीं पड़ता था। देखो कितना इंडस्ट्रियलाइजेशन है। जब ब्रिटिशर्स भारत में आए थे 18वीं सदी तक, तुम ये लगाओ भारत के भारत की जो जीडीपी पूरी दुनिया के रूप में आप काउंट करोगे तो लगभग तैंतीस पैंतीस से चालीस परसेंट पैसा केवल भारत के पास था पूरी दुनिया का। क्यों? We are superior culture, we have the industries, हम बढ़िया बनाते थे हर चीज। लेकिन जैसे ब्रिटिश आए उन्होंने सब बर्बाद कर दिया, सारे हैंडलूम्स डी इंडस्ट्रियलाइज कर डी इंडस्ट्रियलाइज कर दिया एकदम। खैर वो देखेंगे आगे, ठीक है। तो ये क्राफ्ट्स इन टाउन, बिडरी इनले एक इंपॉर्टेंट एक नाम रहेगा आपका, और सलाइयार हो गया, काकी कोलार हो गया, ये इंपॉर्टेंट वर्ड्स रहेंगे, वीवर्स कम्युनिटी हुआ करते थे, ठीक है। उसके बाद the architectural sculpture splendour of Hampi. अब देखते हैं अलग अलग जगह के बारे में, जैसे हम्पी हो गया, सूरत हो गया, मसूलीपट्टनम हो गया, ठीक है। यहां पर भी आर्ट एंड क्राफ्ट का बहुत अच्छा इंपॉर्टेंस सेंटर्स निकल के आए ये लोग बेसिकली। तो हो क्या रहा है, Hampi is located in Krishna Tungabhadra basin. Sir ये क्या है, वॉश बेसिन लगा देंगे? नहीं, देखो जब भी कोई नदी बहती है ना, हाँ सर नदी तो बह रही है, तो उसके जो आसपास का एरिया होता है वो उपजाऊ जमीन हो जाती है, क्योंकि भैया वो नई मिट्टी आती रहती है तो उपजाऊ चलता रहता है। बेटा इस वाले एरिया को कहते हैं बेसिन, बेसिन एरिया, ठीक है। तो हम्पी कहां पर है सर? कृष्णा नदी और तुंगभद्रा नदी के बेसिन एरिया में आता है ये। ये है आपका एनालिटिकल सवाल।
ठीक है, जिसमें यूपीएससी आपसे पूछता है कि कौन सी रिवर के बेसिन पर आपका आ, ये बेसिकली हम्पी आता है, तो कृष्ण तुंगभद्रा बेसिन में आपका हम्पी जगह आती है। Which form the nucleus of Vijayanagar empire, जो कि 1336 के अंदर एस्टेब्लिश किया था। दो बार प्रीवियस ईयर के अंदर सवाल आया है बिना लाइन चेंज करे, अभी पिछली बार और उससे पिछली बार क्या था, विजयनगर एम्पायर किसने एस्टेब्लिश करा। तो वैसे तो मैं बताऊंगा ही और शायद बता भी चुका हूं इसके बारे में, और नहीं बताया नहीं अभी मैंने आपको। तो आपका होमवर्क है, इसको हम वैसे आगे और देखेंगे। आपका होमवर्क ये रहेगा कि आप मेरे को कमेंट्स में बताओगे कि भैया विजयनगर एम्पायर किसने एस्टेब्लिश किया था और कब कब का तो आंसर पता ही चल गया, 1336 में किया था, किसने किया था वो आप लोग मेरे को कमेंट्स में या चैट में बताओगे, ठीक है। अब देखते हैं characteristics of architecture of Hampi. Hampi के अंदर जो आर्किटेक्चरल ग्रोथ हुई उसमें क्या क्या हमें फीचर्स देखने को मिले। Ruins of Hampi reveal a well fortified city. जो भी बचे कुचे जो जो आपकी विजयनगर एम्पायर जब डिक्लाइन हो गया, जब वो खराब हो गया, ठीक है, पतन हो गया जब उसका, तो हम्पी के जो छोटे मोटे बचे हुए टूटे फूटे एरिया, खंडर वाले जो एरिया थे, जब उसके ऊपर रिसर्च की गई तब पता चला कि भाई ये तो एक बहुत बड़ी सिटी हुआ करती थी, है? इसके चारों ओर फोर्टिफिकेशन किया गया था, दीवारें बनाई गई थी चारों तरफ, एक बहुत ही वेल डेवलप्ड सिटी हुआ करती थी ये, ठीक है। बल्कि ये तो एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है एक, ठीक है, जो हम्पी है आपकी, this is a UNESCO world heritage site. उसके बाद no mortar or cementing agent was used in the construction of these walls. मतलब सर ये जो दीवारें बनाई है तो उस समय सर जैसे आज के टाइम पर अगर आपको दीवार बनानी हो तो आपको ईंटों ईंटों को अगर जोड़ना है तो सर सीमेंट चाहिए आपको तो जोड़ने के लिए। बेटा ये जितनी भी दीवारें बनाई गई थी ना हम्पी के अंदर, इसमें कोई भी सीमेंट का यूज नहीं करा, कोई भी मोर्टार, मोर्टार मतलब जो दो चीजों को जोड़ता है, ठीक है, अधेसिव जो चिपकाता है, फेविकॉल का मजबूत बॉन्ड। तो इन्होंने पत्थरों को जोड़ने के लिए किसी भी तरीके का सीमेंटिंग एजेंट का यूज ही नहीं करा। तो सोचो क्या बढ़िया टेक्निक रही होगी इनकी। मेरे से मत पूछना कैसे बना दी, मेरे पास जब टाइम मशीन आएगी, जब मैं ऑर्डर करूंगा ना अमेज़न पे टाइम मशीन, तब मैं जाके देख लूंगा, तब आपको बता दूंगा, लेकिन फिलहाल मिल नहीं रहा है अभी वो, तो बाद में बता दूंगा उसके बारे में आपको। आपको क्या पॉइंट याद रखना है कि सर वो जो हम्पी है ना, जो वहां पर दीवारें बनाई थी, जो किला बनाया गया था, उसके अंदर कोई भी सीमेंटिंग एजेंट का यूज नहीं किया गया। उसके बाद followed to wedge them together by interlocking. Interlocking pattern मतलब क्या होता है, देखो जैसे जो घर में दीवारें बनती है, पहले ये एक एक ईंट रख दी, फिर उसके बाद दूसरी ईंट रख दी, फिर उसके बाद तीसरी ईंट रख दी। हाँ, अगर इसी के ऊपर मैं एक और ईंट रख दूंगा और यहां से धक्का दे दूंगा तो सर ये हिस्सा तो गिर ही जाएगा, ये स्ट्रेंथ ही नहीं हो पाई। इसीलिए इन लोगों ने क्या करा सर, बीच में इस तरीके से ये यूज करते थे ईंटों को, और आज के टाइम पर भी तो ऐसे ही ईंटें बनाई जाती हैं, ऐसे ही दीवार बनाई जाती है। क्यों? इंटरलॉकिंग पैटर्न यही होता है, यही होता है इंटरलॉकिंग पैटर्न, ठीक है जी। तो इस तरीके से दीवारें बनाई जाती थी।
ताकि दीवार की जो स्ट्रेंथ है, जो मजबूती है, वो बढ़ जाए उसकी। उसके बाद रॉयल आर्किटेक्चर के बारे में बात करें तो रॉयल आर्किटेक्चर मतलब जो राजा का जगह है, जो शाही जगह है। हेड स्प्लेंडेड आर्चेस, आर्चेस हम मैं ऑलरेडी बता ही चुका हूं, दो तरीके की आर्चेस के बारे में हमने बात भी करी थी पिछले चैप्टर के अंदर, ठीक है। तो आर्चेस मतलब इस तरीके से जो डोम लाइक स्ट्रक्चर बनाया जाता है, तो ये बढ़िया आर्चेस बना रखी है पूरी की पूरी। उसके अलावा डोम्स बना रखे हैं, पिलर्ड हॉल्स हैं, जितने भी बड़े बड़े हॉल्स हैं उसके अंदर आपने बड़े बड़े पिलर्स लगा रखे हैं ताकि स्ट्रक्चर मजबूत रहे, गिरे नहीं आसानी से, ठीक है। उसके बाद with niches of holding with niches of holding sculptures, इन्हीं इन्हीं पिलर्स, इन्हीं हॉल्स के अंदर, इन्हीं पिलर्स के ऊपर आपके अलग अलग बेसिकली स्कल्पचर, मूर्तियां बनाई जाती थी। जैसे आप देखो, आप कभी आ, आ, किसी मंदिर, किसी पुराने मंदिर या कोई क्रिश्चियन का जो चर्च होता है वहां पे जाओगे तो आपने देखा होगा जो पिलर्स रहते हैं उनके ऊपर वो अलग अलग मूर्तियां बनी रहती हैं। जैसे चर्च के अंदर क्या होता है कि आ, पिलर के ऊपर उन्होंने मूर्ति बना रही है कि एंजल की, ठीक है। या आप कभी पिलर्स के ऊपर मंदिरों के अंदर जाओगे तो वहां पर अलग अलग देवी देवताओं की पिलर के ऊपर ही वो बेसिकली मूर्ति लगा देते हैं, तो वो क्या होता है, इसी तरीके से डेवलप किया गया है, ठीक है। उसके बाद they also had well planned orchards. Orchards का मतलब होता है, ऑर्चार्ड का मतलब होता है आपके उद्यान। कौन से उद्यान, कौन से पार्क सर? जहां पर फूल हैं बहुत सारे, जहां पर अलग अलग तरीके के फूल होते हैं उनको बोलते हैं बेटा ऑर्चर्ड्स, ठीक है। तो इन, इन्होंने ये बनवा रखे थे। इसके अलावा प्लेजर गार्डन्स, बहुत अच्छे अच्छे गार्डन्स बनाएंगे क्योंकि मजा आता है देखने में, बैठते हो शांति मिलती है, सुकून मिलता है, ऑक्सीजन मिलती है, तो बढ़िया रहता है सब, दिमाग ठंडा रहता है। With sculptural motifs, sculptural motifs का मतलब बहुत सारी अलग अलग मूर्तियों की बेसिकली आपको छोटे छोटे रूप देखने को मिलेंगे, मूर्तियां बनाई जाएंगी, मोहरे बनाई जाएंगी, लोगों को दिखेगा कि हाँ बढ़िया लग रहा है देखने में। जैसे आप कभी घूमने जाते हो कहीं किसी हिस्टोरिकल प्लेस पे तो यही तो देखते हो कि भाई किस तरीके का आर्किटेक्चर है, कैसे बनाया होगा, तो ये सब चीजें मजा आता है देखने में, हमें अपने कल्चर के बारे में पता चलता है। इस तरीके से डेवलप हो रहा है ये, ठीक है। सच एज लोटस और कॉर्बेल, ऐसे अलग अलग तरीके की बेसिकली शेप्स की आपकी चीजें बनाई जाती थी। उसके बाद अगर टेम्पल आर्किटेक्चर की बात करें, temples were the hub of cultural activities, ये ऑलरेडी हम कल वाली क्लास में देख चुके हैं कि किस तरीके से मंदिर बनाने से आसपास की इकोनॉमी डेवलप हुई और किस तरीके से वो शहर बन गए। तो टेम्पल्स जो हुआ करते थे वो इकोनॉमिक एक्टिविटीज के लिए तो मशहूर थे ही, पैसे के लिए तो मशहूर थे ही, लेकिन कल्चर डेवलप करने के लिए भी इंपॉर्टेंट थे, क्योंकि सबसे ज्यादा जो हमारा कल्चर है वो तो मंदिरों ने प्रिजर्व करके रखा था, ठीक है। मोनेस्ट्रीज हुआ करती थी अलग अलग, उन्होंने प्रिजर्व करके रखा है। जैसे वहां पर एक देवदासी प्रथा चलती है। देवदासी क्या होती है? आ, एक कुछ ऐसा ग्रुप ऑफ वुमेन्स जो केवल और केवल मंदिर के अंदर डांस करती थी वहां पर, ठीक है। मंदिरों के अंदर डांस करने की जो प्रथा है वो बेसिकली देवदासी सिस्टम कहते हैं उसको। तो ये चल रहा है, कल्चरल एक्टिविटीज चल रही है, ठीक है। Perform before the deities, royalties and masses. तो यही जो देवदासीज है ये मंदिरों के अंदर नाच गाना कर रही है, या जब कभी राजा का मन होता था कि भैया आज तो जश्न मनाएंगे तो क्या होगा, यही लोग डांस भी करते थे। जैसे इसका बेस्ट एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, भूल भुलैया मूवी के बारे में हमने पिछली क्लास में बात करी थी। तो उसके अंदर देखा नहीं था कि जब वो आखिरी में जब वो ठीक करना चाहता था बेसिकली आपकी विद्या बालन जी को, तो उसके लिए उसने एक एक सीन रिपीट किया था जिसमें वो उसका पति राजा बन के आता है और फिर वो उसका गला काटती है एक एक पपेट का, एक कठपुतली का, ठीक है। तो वो डांस जो कर रही थी वो एक तरीके से देवदासी सिस्टम लगाओ, तो देवदासी मंदिरों में तो करती ही थी डांस नाच गाना, लेकिन जब कभी कोई रॉयल दरबार के अंदर कुछ प्रोग्राम चल रहा है तो वहां पर भी करती थी, या कभी कभी आम जनता के सामने भी कोई फेस्टिवल मनाना हो, होली मनानी हो तो वहां पर भी डांस चल रहा है। तो ये सब काम चल रहा है, आपका कल्चर डेवलप हो रहा है यहाँ से, ठीक है। In many pillared halls in the Virupaksha temple. अब विरूपक्षा टेम्पल आपका विजयनगर एम्पायर के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टेम्पल हुआ करता था, जो कि शिव को डिवोट किया गया है, शिव का एक रूप माना गया है विरूपक्ष को, ठीक है। तो वहां पर ये सारी की सारी चीजें चल रही हैं, आपकी देवदासी का सिस्टम चल रहा है। उसके बाद एक वर्ड आता है बेटा महानवमी डिब्बा। महानवमी डिब्बा एक ऐसी जगह है, एक ऐसा शाही जगह है जो जहां पे बेसिकली एक ये रॉयल प्लेस है, ठीक है। यहां पर ये क्या करते थे, बीच में राजा खड़ा होगा और उसके चारों ओर बेसिकली जनता बैठी होगी, और यहां से जन, राजा को जो भी अपना इंफॉर्मेशन देनी है या कुछ ऑर्डर इशू करना है या कुछ भी जनता से बातचीत करनी है, तो इस तरीके से वो उस प्लेटफॉर्म पे खड़ा होकर बातचीत करता था या बताता था हर चीज। उस प्लेटफॉर्म को ही बोलते हैं बेटा महानवमी डिब्बा, ठीक है। यहीं पर बेसिक विजयनगर एम्पायर की ही बात हो रही है ये, ठीक है। महानवमी डिब्बा बोलते हैं इसको। तो यहां से राजा बेसिकली अपनी सारी बातें बोल रहा है जनता के आगे। उसके बाद हमने ये भी देखा है कि सर नवरात्रे चलते हैं नॉर्थ इंडिया के अंदर। हाँ सर बिल्कुल चलते हैं, वो तो पूरे देश के अंदर चलते हैं। तो महानवमी पर्व मनाया जाता है ना, वो आखिरी में सर कंजके बिठा देंगे, साथ में एक लंगूर बिठा देंगे, घर घर में जा रही है सारी छोटी छोटी अपनी बच्चियां, और वहां पर आलू पूरी की सब्जी चल रही है। हाँ कंजके बिठाते हैं। तो नवमी यही तो होती है, कोई अष्टमी मनाता है, कोई नवमी मनाता है। तो ये महानवमी को कनेक्ट किया गया है महानवमी फेस्टिवल से, ठीक है, जिसको आज के टाइम पे नवरात्रे भी बोला जाता है, ठीक है। ये सेलिब्रेट करते थे फेस्टिवल। उसके बाद archaeologist have found Mahanavami platform where king received guest and accepted tribute from the subordinate. तो आर्कियोलॉजिस्ट जो हमारे जो यहाँ पर खोज करता हुआ करते थे, इन्होंने क्या करा, इन्होंने जब ये देखा कि भाई यहाँ पे तो एक प्लेटफॉर्म बना हुआ है, तो जब उसके बारे में और रिसर्च हुई तब पता चला कि अच्छा राजा यहाँ से सब बातें बोलता था, राजा को यहीं पर सारे लोग गिफ्ट दिया करते थे। तो महानवमी डिब्बा एक इंपॉर्टेंट प्लेस निकल के आया। उसके बाद from here he also watch dance, music performance as well as wrestling matches. भाई हर टाइम डांस ही थोड़ी देखेगा राजा, कभी कभी राजा क्या करेगा, आज तो सर डब्ल्यू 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 देखेंगे हम, एक तरफ जॉन सीना लड़ेगा, एक तरफ अंडरटेकर लड़ेगा। तो राजा रेसलिंग मैच भी देखता था यहां से बैठ के, मजा आ रहा है देखने में, ठीक है। उसके बाद हम्पी के अंदर ट्रेड एंड कॉमर्स, व्यापार किस तरीके से चलता था। In 15 16 century it was major centre of commercial and cultural activities. तो हम्पी जो था इन्हीं सब डेवलपमेंट्स की वजह से, इन्हीं सब एक्टिविटीज की वजह से 15वीं और 16वीं शताब्दी में इसका इंपॉर्टेंस काफी बढ़ गया। बहुत सारी चीजों का व्यापार होता था, बहुत सारे सामानों का व्यापार होता था यहाँ।
Muslim merchants, Chettis, agents of European traders such as Portuguese, ये सब लोग भारत के अंदर आने लगे, ठीक है, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट प्लेस निकल के आया है, यहीं से सारा व्यापार चल रहा है आपका। तो चेतियार कम्युनिटी बेसिकली हमने पढ़ा भी था अभी थोड़ी देर पहले, यहीं पे हुआ करती थी, ठीक है। उसके बाद आगे चलते हैं, सूरत की बात कर लेते हैं। सूरत का है सर गुजरात के अंदर है, इतना तो हमें पता है। Surat was the emporium of western trade including Mughals with Cambay, या जिसको खंबात भी बोलते हैं, एंड लेटर अहमदाबाद। सूरत जो जगह आई वो बहुत इंपॉर्टेंट प्लेस निकल के आया, ठीक है। यहां पर आपका डायमंड मर्चेंट्स हुआ करते थे बहुत सारे, क्लोथ टेक्सटाइल इंडस्ट्री हुआ करती थी, स्पाइसेस की इंडस्ट्रीज हुआ करती थी, मसालों की इंडस्ट्रीज हुआ करती थी। तो गुजरात काफी, सूरत जो है वो काफी इंपॉर्टेंट प्लेस निकल के आया। प्लस ये सर समुद्र के किनारे है, तटीय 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 क्षेत्र के अंदर है ये, तो वहां से क्या है आसानी से आप व्यापार कर सकते हो एक जगह से दूसरी जगह या दूसरे देश के अंदर बढ़िया से एक्सपोर्ट कर सकते हो सामानों को। तो इसलिए सूरत की इंपॉर्टेंस बहुत बढ़ने लगी और इससे पहले बेसिकली अहमदाबाद की इंपॉर्टेंस थी। अब यहीं पर आपको एक वर्ड दिख रहा होगा बेटा, कैम्बे या खंबात। तो गल्फ ऑफ खंबात का क्या मतलब है, ये जगह है, जैसे ही आपका भारत है, हाँ सर है, तो गल्फ ऑफ खंबात जब यहां से आपकी नदी जाती है तो वो यहां जाती है सबसे पहले, इसे ही बोलते हैं खंबात। खंबात जगह का नाम है बेसिकली। यहीं पे आपकी नर्मदा और तापी नदी आती है और फिर खंबात में गिरने के बाद फिर वो finally Arabian ocean, Arabian sea के अंदर जाती है, ठीक है। तो खंबात में, तो वहीं से सारा का सारा आपका सूरत का ट्रेड एंड कॉमर्स व्यापार चलता था, ठीक है। उसके बाद Surat was gateway for the trade with West Asia via Gulf of Hormuz या हॉर्मुज। गल्फ ऑफ हॉर्मुज क्या है भाई, जो रेड सी वाला एरिया है, वहां पर क्या है सर, नदियों में से चले जाएंगे, समुद्र में से चले जाएंगे व्यापार करने के लिए। तो कहां जा रहे हो सर, वेस्ट साइड में जा रहे हैं हम, तो ये भारत है और यहां से हम वेस्ट साइड में जा रहे हैं, तो इसीलिए सूरत को बोला जाता है gateway to the West Asia या फिर western world. It has also been called as gate to Mecca. यहीं से मोस्टली लोग क्या करते थे, अब भाई यहां पर तो मुगल डायनेस्टी आ चुकी है, इससे पहले दिल्ली सल्तनत आ चुकी है, तो वो लोग भी तो अपनी हज की यात्रा पे जाते थे, पिलग्रिमेज के लिए जाते थे, तो वो यहीं सूरत से होते हुए जाते थे, सूरत से नाव में बैठते थे और फिर यहां से सऊदी अरेबिया चले जाते थे, वहां पे मक्का मदीना चले जाएंगे। तो इसलिए सूरत को एक और नाम से जाना जाता है gate to Mecca, because many pilgrim ship set sail from here, because यहां से बहुत सारी आपकी बोट नाव वगैरह जाया करती थी। उसके अलावा city was cosmopolitan and people of all caste and creeds lived here. बेटा कॉस्मोपॉलिटन का मतलब होता है जहां पर अलग अलग धर्म के, अलग अलग कल्चर के, अलग अलग कम्युनिटी के, अलग अलग कास्ट के लोग एक साथ आके रहते हैं और बढ़िया रूप से डेवलपमेंट चलता है, उसको कहते हैं कॉस्मोपॉलिटन, ठीक है। तो सूरत के अंदर भी यही सीन चल रहा है, इतने सारे अलग अलग कास्ट के, इतने सारे कम्युनिटीज के लोग हैं और बढ़िया रूप से उनका धंधा पानी चल रहा है सब, तो इसीलिए इंपॉर्टेंट प्लेस हुआ करता था सूरत आपका।
In 17th century Portuguese, Dutch and English had their factories and warehouses here. सत्रहवीं शताब्दी तक आते आते बहुत सारी यूरोपियन शक्तियां जैसे पोर्चुगीज हो गई, डच हो गई, ब्रिटेन हो गया, फ्रांस हो गया, ये लोग आ चुके थे भारत के अंदर। उन्होंने छोटे छोटे अपने गोदाम खोल लिए थे, वेयर हाउसेस खोल लिए थे और यहीं से सारा का सारा व्यापार चलता था। ठीक है, State build numerous rest house. तो जो सरकार हुआ करती थी, जो पर्टिकुलरली इस एरिया का जो भी राजा होगा, जो भी गवर्नर होगा, वो क्या करते थे, वो बेसिकली यहां पर अलग अलग रेस्ट हाउसेस बनाते थे, जैसे सराय बोलते हैं जिसको, धर्मशाला बोलते हैं जिसको, भैया थक गए हैं चलते चलते, अब थोड़ा सा रेस्ट करना है हमें, तो ऐसे बहुत सारे रेस्ट हाउसेस बनाए जाते थे to take care of the needs of people from all over the world who came to the city. क्यों बनाए जाते थे? ताकि इस दुनिया भर से जितने भी लोग आ रहे हैं भारत के अंदर व्यापार करने के लिए, वो सब आराम से रेस्ट भी कर सके और अपना धंधा पानी बढ़िया से चला सके। इसके अलावा according to English chronicle Ovington, who wrote an account of port in 1689, on average 100 ships of different countries could found anchored at any given point. इस लाइन का सीधा सा मतलब यह है, एनसीईआरटी के अंदर भी दे रखा है, कि एक ब्रिटिश मर्चेंट हुआ करता था जो एक ऑथर भी था, जो किताबें भी लिखता था, जिसका नाम था क्या, ओविंगटन। ओविंगटन। इस भाई ने अपनी किताब के अंदर 1689 के अंदर जो इसने किताब लिखी थी, वो लिखा कि सूरत एक इतनी इंपॉर्टेंट जगह निकल के आई, उभर के आई कि आप किसी भी पॉइंट किसी भी समय चले जाओ, रात को दो बजे, तीन बजे, सुबह नौ बजे, दस बजे, कभी भी चले जाओ, कम से कम दूसरे देश के व्यापारियों की सौ बोट तो सौ नाव तो खड़ी ही रहती थी वहां। तो सोचो कितना बड़ा ट्रेड एंड कॉमर्स का पॉइंट रहा होगा सूरत। इवन सूरत जो है वो तो इकोनॉमिक कैपिटल हुआ करती थी मुगल्स की। मुगल साम्राज्य को जो सबसे ज्यादा पैसा आता था वो कहां, सूरत से ही आता था। तो ये सारा यहीं से व्यापार चल रहा है इनका। और फिर आपके शिवाजी महाराज है और उन्होंने सूरत को ही दो बार लूटा, तो मुगल्स का रेवेन्यू डाउन होने लगा फिर। ठीक है, खैर उसके बाद टेक्सटाइल्स ऑफ सूरत। अब जो सूरत जो मोस्टली इंपॉर्टेंट था, जो मोस्टली सूरत जो इंपॉर्टेंट माना जाता है वो किसके लिए, टेक्सटाइल्स के लिए, कपड़ों के लिए माना जाता है। बहुत सारा कॉटन रॉ मटेरियल, बहुत सारे कपड़े यहां से एक्सपोर्ट किए जाते थे। Several retail and wholesale shops. Retail और होलसेल शॉप्स का मतलब होता है, सर मैं गया था एक दुकान पर, और कहां गया था सर, चांदनी चौक गया था। तो चांदनी चौक के अंदर एक तो दुकान में एक ऐसा बंदा है जो केवल और केवल एक ही शर्ट देगा या कई शर्टें भी दे सकता है। आप मतलब अगर आपको एक ही खरीदनी हो तो उसे कहते हैं रिटेल। और अगर आपको बल्क में या बहुत सारा सामान खरीदना हो कि भैया नहीं मैं तो सूरत से सामान लेके जा रहा हूं और दिल्ली में अपनी दुकान खोलूंगा, तो उसको कहते हैं होलसेल। ठीक है, क्योंकि मेरे को तो अपनी दुकान में वो सामान बेचना है ना, तो होलसेल मार्केट और रिटेल की मार्केट दोनों ही हुआ करती थी सूरत के अंदर, दोनों ही हुआ करती थी। ठीक है, किस चीज की, कॉटन टेक्सटाइल्स की आपकी। उसके बाद textiles were famous for their gold lace border. Gold lace border मतलब ये आपकी, मतलब जो यहां पर जो फीमेल होंगी वो ज्यादा समझ पाएंगी इस चीज को। आ, आप देखते हो ना बॉर्डर, जो साड़ियां होती हैं उनके बॉर्डर एरिया पे आप कभी फीको, वो पीको लगाते हो और बॉर्डर्स लगाते हो अलग अलग, बेटा उसी को बोलते हैं क्या, जरी।
तो गोल्ड की जो लेस लगाई जाती है साड़ियों के बॉर्डर पर या कपड़ों के बॉर्डर पर बेटा, उसको बोलते हैं जरी, Z A R I, जरी। वो वाला काम भाई साहब इतना मजा आता था लोगों को देख के, इतनी बढ़िया कारीगरी होती थी कि उसकी डिमांड बहुत ज्यादा होने लगी बाहर के देशों के अंदर, जैसे अफ्रीका हो गया, यूरोप हो गया, एशिया हो गया, सारे के सारे कह रहे भाई साहब हमें तो वो बॉर्डर वाली चाहिए साड़ी, ऐसी वैसी नहीं चाहिए हमें, भाई मजा आता है देखने में। तो काफी इंपॉर्टेंस बढ़ गया सूरत का। उसके बाद बैंकिंग सिस्टम इन सूरत क्या है, बैंकिंग सर एसबीआई खुल गया, अरे एसबीआई नहीं खुला वहां, कोई बैंक नहीं खुला यहाँ पर। जो मर्चेंट्स हुआ करते थे यही लोग बेसिकली लोगों को या राजाओं को पैसा उधार में दिया करते थे, जाओ अय्याशी काटो, जाओ हमसे उधार ले लो और फिर अपना काम चलाओ जाके, ठीक है। तो बैंकिंग सिस्टम ये मर्चेंट लोग ही चलाया करते थे। The Kathiawar Sethis और Mahajans money charge money changers had huge houses. Kathiawar वाला जो रीजन है आपका, काठियावाड़ का है पहले ये भी देख लो। देखो ये आपका भारत है, हाँ सर देखो जैसे आप गुजरात की बात करें तो कुछ इस तरीके से बॉर्डर आता है हमारा, ठीक है। तो बेटा जो ये वाला रीजन है ना आपका, इसी को बोलते हैं काठियावाड़ कोस्ट, ठीक है, काठियावाड़ कोस्ट कहते हैं इसको। तो इस वाले रीजन के अंदर बेसिकली आपके बहुत डेवलपमेंट चल रहा था और यहीं पर जो आपके बड़े बड़े मर्चेंट्स हुआ करते थे उनको बोलते हैं क्या, महाजन या सेठ। काठियावाड़ के सेठ साहब हैं वो तो, तो सेठ, ठीक है। ये लोग क्या करते थे बेसिकली सारा का सारा पैसे के रिलेटेड जो भी काम होता था तो ये करते थे, किसी को उधारी में देना है या किसी से लेना है पैसा या आपको कहीं दूसरे देश के अंदर जाना है तो ये लोग एक लेटर ऑफ ऑथराइजेशन भी लिख के देते थे। तो इनकी बहुत इंपॉर्टेंस हुआ करती थी। उसके अलावा हाँ, अब लेटर ऑफ ऑथराइजेशन यही होता है। देखो होता क्या है, सपोज करो कि भाई ये आपका गुजरात है, हाँ सर ठीक है, कोई टेंशन नहीं, यहां सूरत है, हाँ सर, फिर क्या करेंगे सर, सूरत से यहां से हमारी नाव निकली, निकल गई, फिर क्या करेंगे सर, व्यापार करने के लिए जाएंगे। अब मुझे सिंपल सी एक बात बताओ कि यहां से जो भी बंदा ये सामान लेके जा रहा है या जो पैसा लेके जा रहा है, वो कोई बोरे के अंदर अगर पैसा भर के ले जाएगा, सपोज इसके अंदर इसने सारे सोने के सिक्के भर लिया और अपनी नाव के अंदर रख लिया, तो ऐसे तो इसके पास दस बोरे होंगे। अब सपोज करो बीच में कोई पायरेट आ गया, कोई जैक स्पैरो आ गया, तो वो क्या करेगा सर, वो तो इसकी नाव को लूट लेगा, तो इसका तो नुकसान हो गया, इतना सारा पैसा है, इतना सारा गोल्ड है, ये सब तो लूट जाएगा। तो इसी के लिए ये सूरत के व्यापारी लोग पता है क्या करते थे, एक पेपर लेते थे, उसके ऊपर अपनी स्टैंप लगाते थे, सील लगाते थे कि भैया हम इस वाले एसोसिएशन से हैं, हम इस वाली श्रेणी से हैं, हम इस वाले गिल्ड से हैं। तो यहां पर वो लिख दिया करते थे कि भैया फलाना आदमी ये आपको पेपर देगा और आप उसको इतने रुपए दे देना। तो ये इस पेपर को बोला जाता है बेटा हुंडी, H U N D I, hundi.
हुंडी बोला जाता है। ये हुंडी इतनी फेमस हुआ करती थी कि ये हुंडी जो भारत के अंदर बनाई गई है, paper of letter of authorisation, बेटा ये है ना, ये अफ्रीका, ओमान, यहां पर भी वैलिड थी कि अगर कोई भारतीय मर्चेंट यहां से ये पेपर लेके गया और उसने वहां ओमान के किसी व्यापारी को बोला कि भाई ये मैं पेपर लेके आया हूं, इसमें तीस हजार सोने के सिक्के देने हैं आपको, और ये देखो इस पे सील भी लगी हुई है, तो ओमान वाला बंदा इस पेपर के बेसिस पर तीस हजार सोने के सिक्के उस आदमी को दे सकता था। इतनी इंपॉर्टेंट, इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट थी ये। तो सोचो सूरत की क्या इंपॉर्टेंस रही होगी उस टाइम पर, ठीक है। तो I hope आपको समझ आ गया होगा कि हुंडी किसे कहते हैं, ठीक है। हुंडी, तो सूरत हुंडीज यानी bill of exchange were honoured in the far off markets of Cairo, Egypt, Basra, Iraq and Antwerp, Belgium. तो ये हुंडीज जो हुआ करती थी आपकी बेसिकली, चाहे आप इजिप्ट ले लो, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट ले लो, चाहे आप इराक ले लो, चाहे आप एंटवर्प, एंटवर्प जगह आती है बेटा बेल्जियम के अंदर, ठीक है, यूरोपियन देश है वो, वहां पर ये सारी हुंडी का इंपॉर्टेंस माना जाता था। हाँ ये है। जैसे देखो बिल ऑफ एक्सचेंज का क्या मतलब होता है, आपके पास सर क्या है, आपके पास एक गांधी जी का सौ रुपए का नोट है सर। अब वो तो एक सिंपल पेपर ही है ना, लेकिन क्योंकि उसके ऊपर गवर्नमेंट आरबीआई ने ठप्पा लगा रखा है कि भाई मैं आपको वचन दे रहा हूं कि इस पेपर की कीमत सौ रुपए है, वरना उस पेपर की कीमत सौ रुपए थोड़ी ना अगर उसके ऊपर कोई साइन ना हो। तो उससे क्या है, आप सौ रुपए चाहे आप दिल्ली में यूज करो, चाहे केरल में यूज करो, चाहे बंगाल में यूज करो, चाहे राजस्थान में यूज करो, उसकी वैल्यू तो उतनी ही रहेगी ना। तो इन the same way जो सूरत के अंदर जो हुंडी हुआ करती थी उनकी भी यही वैल्यू होती थी हर जगह पर, ठीक है। तो बहुत बढ़िया लोकेशन थी। खैर उसके बाद reason for decline of Surat, जब इतना बढ़िया सब मामला चल रहा था फिर ये इसका पतन कैसे हो गया, इस सूरत का डिक्लाइन कैसे हुआ? Loss of market and productivity due to decline of Mughals. जैसे ही मुगल साम्राज्य का डिक्लाइन हुआ उसके बाद क्या हुआ था सर, ब्रिटिश आ गए थे और ब्रिटिशर्स ने तो पूरा सिस्टम ही खराब कर दिया था भारत का, ट्रेड एंड कॉमर्स बर्बाद कर दिया, जो भी इंडस्ट्रीज थी वो बर्बाद कर दी, तो फिर कहां से सूरत का डेवलपमेंट हो पाएगा। तो मुगल्स के डिक्लाइन, मुगल्स के पतन को भी एक कारण माना जाता है सूरत के पतन का, <coughs> सूरत के पतन का, ठीक है। उसके बाद Portuguese control over the sea routes. अब वो पोर्चुगीज लोग जो भारत के अंदर आए थे, आ, उसमें आपने अगर पहले पढ़ा होगा, अगर पहले कभी पढ़ा होगा तो उसके अंदर एक वर्ड आता है बेटा, ब्लू वाटर पॉलिसी। तो जो पोर्चुगीज भारत के अंदर आए थे तो वो अपना एक, उनका एक गवर्नर आया था भारत के अंदर जिसका नाम था फ्रांसिस डी अल्मेडा। ये हम पढ़ेंगे मॉडर्न हिस्ट्री के अंदर। तो फ्रांसिस डी अल्मेडा जब भारत के अंदर आया था तो उसको पता है एक ही मकसद से भेजा गया था, क्या कि भैया भारत के आसपास ये जितना भी समुद्री एरिया है, ये जितना भी है, यहाँ पर अरेबियन सी है, यहाँ पर बे ऑफ बंगाल है, नीचे इंडियन ओशियन है, इन सब रीजन पे आप अपना कंट्रोल कर लो।
तो इसी को बोलते हैं बेटा ब्लू वाटर पॉलिसी। ये पोर्चुगीज लाए थे और पोर्चुगीज ने इस पूरे समुद्री एरिया पर यहां पर अपना हक जता लिया था। तो इस चक्कर में भी यहां से हम लोग जो सूरत के व्यापारी होते थे वो व्यापारी नहीं कर पा रहे थे बेचारे, ठीक है, क्योंकि ये पोर्चुगीज लोग क्या कहते थे कि पहले या तो हमें टैक्स दो नहीं तो धुआं धुआं कर देंगे। तो ये लोग ने बहुत बोटें जला दी थी, बहुत लोगों को मारा था यहाँ पर, अपने आप को जबरदस्ती स्टैब्लिश कर रहा है इन लोगों ने भारत के अंदर, ठीक है। तो इस वजह से भी डिक्लाइन हुआ इसका, क्योंकि पोर्चुगीज कंट्रोल ने पोर्चुगीज ने कंट्रोल कर लिया था पूरे के पूरे सी रूट्स पर, समुद्र के रूट्स पर। उसके बाद कंपटीशन फ्रॉम बॉम्बे, अभी तक तो केवल सूरत इंपॉर्टेंट हुआ करता था, लेकिन जैसे ही ये जैसे ही यूरोपियन शक्तियां भारत के अंदर आई तो क्या होगा सर, वो पोर्चुगीज वालों ने कंट्रोल कर लिया, बाद में ब्रिटिशर्स आ गए, ब्रिटिशर्स ने पूरा बॉम्बे वाले एरिया पे कंट्रोल कर लिया और बॉम्बे को हब बना दिया पूरा का पूरा व्यापार का। तो इस वजह से भी सूरत का डिक्लाइन हो गया, ठीक है। तो ये सूरत की कहानी है आपकी जो एनसीईआरटी के अंदर कितने बढ़िया रूप से दे रखी है। उसके बाद आगे चलते हैं, मसूलीपट्टनम की बात कर लेते हैं। मसूलीपट्टनम कहां पर है? अरे सर आंध्र प्रदेश के अंदर है, ऑल्सो नोन एज मछलीपट्टनम, मतलब आपका fish port town, fish port, यहां पर बहुत सारी मछली पालन किया जाता था यहां पर, तो इसका नाम है मसूलीपट्टनम, ठीक है। ये है फिश पोर्ट टाउन, ठीक है, on the delta of Krishna river. On the delta of Krishna river का मतलब डेल्टा क्या होता है सर? डेल्टा एक ऐसा पॉइंट होता है जब नदी जो है वो अब समुद्र के अंदर जाने वाली है, ठीक है, तो इस मुंह को बोलते हैं बेटा डेल्टा। जैसे आप लोगों ने नाम सुना होगा सुंदरबन डेल्टा, हाँ सर सुना है, सबसे बड़ा डेल्टा है वो दुनिया का। तो डेल्टा का मतलब होता है जब नदी आ रही होती है तो समुद्र में गिरने से पहले उसकी नदी के अंदर जितने भी छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं ना, वो उसको वहीं गिरा देती है और फिर पानी समुद्र के अंदर जाता है, तो उसी रीजन को बोलते हैं डेल्टा। तो ये जो आपका जो मछलीपट्टनम, जो मसूलीपट्टनम है, ये कावेरी के डेल्टा पर स्थित है। It was the centre of intense activities in seventeen century. Seventeen century के अंदर बहुत सारा व्यापार किया जाता था इस एरिया में। ट्रेड कंपटीशन इन मसूलीपट्टनम, बहुत सारा कंपटीशन आ गया था। क्यों? बहुत सारे ट्रेडिंग ग्रुप्स हुआ करते थे यहाँ पर। गोलकोंडा के जो नवाब हुआ करते थे, मतलब हैदराबाद के जो, हैदराबाद को पहले बेटा गोलकोंडा बोलते थे, ठीक है, तो गोलकोंडा हैदराबाद के जो नवाब हुआ करते थे, जो मिनिस्टर्स हुआ करते थे, जो ऑफिशियल्स हुआ करते थे, वो अपना धंधा पानी चला रहे हैं। पर्शियन जो पर्शिया से मर्चेंट आए थे वो अपना धंधा पानी चला रहे हैं। उसके बाद तेलुगु के जो कोमती ट्राइब हुआ करती थी वो अपना चला रहे हैं। छेतीस कम्युनिटी हुआ करती थी वो भी धंधा का पानी का चला रहे हैं अपना। और फिर बाद में तो यूरोपियंस भी आ गए, पोर्चुगीज आए, डच आए, ब्रिटिश आया, फिर बाद में फ्रांस भी आएगा, ठीक है। तो इस वजह से क्या हुआ, बहुत सारा कंपटीशन बढ़ गया कि हम अच्छा बनाएंगे, हम अच्छा बनाएंगे, हमें ज्यादा पैसा छापना है, हमें ज्यादा पैसा छापना है, और इसी चक्कर में सारे आपस में लड़ भिड़ेंगे, इसी चक्कर में सारे आपस में लड़ भिड़ेंगे। और उसी के अंदर क्या होगा, जो ब्रिटिश लोग थे वो बाकी यूरोपियन ताकतों को हरा देंगे, पोर्चुगीज को हरा देंगे, डच को हरा देंगे, फ्रांस को हरा देंगे और भारत के ऊपर अपना पूरा कंट्रोल स्टेब्लिश कर देंगे। इस तरीके से कहानी शुरू होती है मॉडर्न हिस्ट्री। तो ये ट्रांजिशन फेज है, ये ऐसा नहीं है कि आज रात तक मेडिवल चल रहा था, कल अचानक सुबह से मॉडर्न हिस्ट्री स्टार्ट हो गई, नहीं, ट्रांजिशन फेज होता है, धीरे धीरे चीजें चेंज होती है।
ठीक है, तो बहुत कंपटीशन हुआ करता था यहां पर। Both Dutch and East India Company attempted to control it as it became the most important port on Andhra coast. तो आंध्र प्रदेश के कोस्टल एरिया में ये बहुत इंपॉर्टेंट लोकेशन बन के आ गई थी, तो इसीलिए हर कोई इसको कंट्रोल करना चाहता था, क्योंकि जिसका कंट्रोल में यह पोर्ट होगा तो या बंदरगाह होगा, उसको उतना ही टैक्स मिलेगा, उसको उतना ही पैसा मिलेगा वहां से, तो वो अमीर होगा। तो बहुत सारे लोग अपना बेसिकली कंट्रोल स्थापित करना चाहते हैं इसके ऊपर। Qutb Shahi rulers of Golconda impose royal monopolies on sales of textiles, spices and other items. तो कुतुब शाही, ये जो गोलकोंडा जो मैंने बताया हैदराबाद के जो नवाब हुआ करते थे, कुतुब शाही डायनेस्टी हुआ करती थी वहां पर, तो वो लोग क्या कर रहे हैं बेसिकली इसके ऊपर अपनी कंट्रोल जमाने के लिए क्या करते थे भाई, यहाँ पर वो अलग अलग तरीके के कानून लेके आ रहे हैं, टैक्स लगाए जा रहे हैं अलग अलग तरीके के, ठीक है, किस तरीके से सामानों के ऊपर टैक्स लगेगा, किस तरीके से व्यापार के ऊपर टैक्स लगेगा, तो वहां से कुतुब शाही को बहुत पैसा आ रहा था। और किस चीज के ऊपर टैक्स लगाते थे, टेक्सटाइल्स के ऊपर लगा देंगे, मसालों के ऊपर लगा देंगे, या जो भी सामान यहां से जाता था, ठीक है। Prevent the trade passing completely into the hands of various companies. तो कुतुब शाही या गोलकोंडा के नवाब ऐसा क्यों करते थे, ताकि इनकी पावर कहीं कोई और छीन ना ले, क्योंकि कुतुब शाही को सबसे ज्यादा पैसा तो यहीं से आ रहा है, गोलकोंडा वालों को सबसे ज्यादा पैसा तो यहीं से आ रहा है, ठीक है। तो ये इस तरीके के कानून क्यों चलाते थे, ताकि दूसरा बंदा पावरफुल ना हो जाए, इसीलिए। उसके बाद as Mughals began to extend their power to Golconda, their representative, the governor Mir Jumla, uh, when he was also a merchant, began to play off Dutch English against each other. तो बाद में क्या हुआ, गोलकोंडा वाले रीजन के अंदर जब मुगल डायनेस्टी जो औरंगजेब हुआ करता था आपका, ये अपना टेरिटोरियल एक्सपेंशन कर रहा है, बेसिकली भारत के अंदर अपना एम्पायर बढ़ा रहा था। तो हो क्या रहा है यहाँ पर कि भैया मैप होगा ना यहाँ पर, मैप में दिखाता हूँ, हाँ ये देखो, ये रहा आपका मसूलीपट्टनम, या इसको ही मछलीपट्टनम कहते हैं, ठीक है। तो ऊपर यहां सर आगरा है, हाँ सर आगरा है यहाँ पर, आगरा से नीचे आ गया, कौन आ गया नीचे सर, औरंगजेब नीचे आ गया। और औरंगजेब ने क्या करा, 1687 के अंदर बेटा गोलकोंडा को पूरा का पूरा अपने साम्राज्य के अंदर मिला दिया, हैदराबाद वाले एरिया को अपने साम्राज्य के अंदर मिला दिया। तो गोलकोंडा किसके अंदर आ गया सर, मुगल एम्पायर के अंदर आ गया 1687 के अंदर। और यहीं पर हुआ क्या, आ, जितना भी व्यापार होता था अब उन सब का पैसा किसके पास आ रहा है, मुगल्स के पास आने लगा अब, ठीक है, मुगल्स के पास आने लगा अब। तो ऑब्वियसली अब जब गोलकोंडा वाला रीजन जब मुगल्स के अंदर आ गया तो भैया औरंगजेब हर बार तो नीचे रहेगा नहीं, वो तो अपना आगरा में बैठेगा, उसकी गद्दी तो आगरा में है, तो वो गोलकोंडा के अंदर क्या करेगा, अपना कोई बंदा बिठा देगा। तो उसी का एक गवर्नर हुआ करता था जिसका नाम था मीर जुमला, ठीक है, मीर जुमला एक औरंगजेब का गवर्नर था, उसको गोलकोंडा के अंदर बिठा दिया कि बैठ भाई संभालिए एरिया, मैं तो जा रहा हूं वापस। तो मीर जुमला ने अपना कंट्रोल स्थापित करने के लिए पता है क्या किया, डच वालों को और ब्रिटेन वालों जो की जो कंपनी भारत के अंदर थी उन्हीं को आपस में लड़वा दिया।
ठीक है, डिवाइड एंड रूल खेल खेल रहे हैं, क्यों? ताकि मसूलीपट्टनम पर इनका कंट्रोल बना रहे, पैसा तो यहीं से आ रहा है। उसके बाद इसके डिक्लाइन का क्या कारण बना? Annexation of Golconda by Aurangzeb in 1686-87 caused Europeans to look for more alternatives. मतलब जब गोलकोंडा वाले रीजन में क्या हुआ आपका, औरंगजेब ने अटैक करा और औरंगजेब ने अपने साम्राज्य के अंदर मिला लिया इसको, तो अब जितनी भी यूरोपियन पावर्स थी जिनकी यहाँ फैक्ट्रीज हुआ करती थी वो ज्यादा कुछ कर नहीं पा रही है औरंगजेब के खिलाफ। तो अब यहां से जो यूरोपियन कंपनीज थी वो और जगह ढूंढने लगी कि और कहां जा सकते हैं हम। तो अब तुम एक जगह से कहीं और जाओगे तो ऑब्वियसली तुम्हें सेटअप करने में तो दिक्कत होगी, तो उस जगह की, उस पर्टिकुलर जगह की जहां से तुम जा रहे हो वहां की वैल्यू कम हो जाएगी। इसीलिए क्या हुआ, मसूलीपट्टनम का डिक्लाइन स्टार्ट हो गया। उसके बाद new policy of East India Company to connect port towns with hinterland and offices to control them. मतलब देखो हिंटरलैंड जो वर्ड है, हिंटरलैंड, हिंटरलैंड का मतलब होता है देश के अंदरूनी इलाके, अंदरूनी area, internal areas, internal areas, ठीक है, उसी को बोलते हैं हिंटरलैंड। तो ईस्ट इंडिया कंपनी का जब कंट्रोल भारत के ऊपर हो गया, ब्रिटेन का जब कंट्रोल हो गया, तो ये लोग क्या करते थे, जो भी देखो ये भारत है आपका, हाँ यहां पर मसूलीपट्टनम है, हाँ सर है मसूलीपट्टनम है यहां पर। तो अब सपोज करो यहां से कोई सामान आना है, हिंटरलैंड कहेंगे इसको, हाँ क्योंकि ये देश के अंदर का एरिया है, हिंटरलैंड बोलते हैं इसको। यहां से सामान यहां तक आएगा, हाँ सर आएगा। फिर यहां से अपनी नाव में रखेंगे सामान को और फिर छैया छैया करते निकल जाएंगे जहां भी जिनको जाना होगा। तो ईस्ट इंडिया कंपनी ऐसे कानून लेके आई जिसमें सिर्फ और सिर्फ फायदा ब्रिटेन का ही हो, यहाँ के मर्चेंट्स का, जो यहाँ के लोकल मर्चेंट्स व्यापारी हुआ करते थे उनका कोई फायदा नहीं होगा, और ब्रिटिश केवल और केवल ऐसे कानून लेके आएगा जिसमें उन्हीं का फायदा हो। इस वजह से इस मसूलीपट्टनम का डिक्लाइन और ज्यादा लेवल पे हो गया, ट्रेड एंड कॉमर्स ज्यादा बेहतरीन नहीं हो पाया। देखो कंपटीशन होना लाजमी है, कंपटीशन बिल्कुल होना चाहिए, तभी आप एक अच्छी चीज निकाल पाओगे। आप लोग यूपीएससी की या NDA की जो भी तैयारी कर रहे हो वो क्यों कर रहे हो? ताकि, क्योंकि हर कोई ये रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं संभाल सकता। आप इतना, आपको इतना पढ़ना पड़ता है, चीजें समझनी पड़ती है, क्यों? ताकि आगे जाके आप डिसीजन ले सको, अलग अलग चीजों में आप बेहतरीन रूप से काम कर सको। ये काम हर कोई नहीं कर सकता, तो इसीलिए कंपटीशन एक बेसिकली आपकी ग्रोथ भी करता है, लेकिन हेल्दी कंपटीशन होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि कंपटीशन को खत्म ही कर दोगे, जान से ही मार देंगे उसको। अरे नहीं भाई, डेवलपमेंट कैसे होगा फिर, इनोवेशंस कैसे होंगी? तो इस वजह से भी इसका डिक्लाइन हुआ। उसके बाद emergence of new trade towns. अब क्या हुआ, अब जब इसका डिक्लाइन हुआ साथ साथ क्या हुआ, और भी नए नए बेसिकली जो जगह हुआ करती थी वो इंपॉर्टेंस में आने लगी, उनका इंपॉर्टेंस बढ़ने लगा। जैसे सूरत हो गया, ठीक है, सॉरी जैसे कैलकाटा हो गया, मद्रास हो गया, तो यहाँ की इंपॉर्टेंस बढ़ने लगी, तो फिर मसूलीपट्टनम की इंपॉर्टेंस थोड़ी सी कम हो गई यहाँ पर। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक आपका क्या, new towns and traders. New towns and traders का मतलब।
हाँ, न्यू टाउन्स एंड ट्रेडर्स। अब नए नए जो ये शहर बन रहे हैं, नए नए टाउन्स बन रहे हैं, फिर यहां पर भी अलग अलग तरीके के व्यापारी होते होंगे, उसके बारे में बात की गई है। In sixteenth and seventeenth centuries European countries were searching for spices. सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी के अंदर सर ये जो यूरोपियन देश हुआ करते थे ये मसाले ढूंढ रहे थे। क्यों सर, आपने तो बताया था यहां तो एंशिएंट टाइम से ट्रेड चलता था। हाँ बिल्कुल बताया था मैंने, देखो ये है आपका प्यारा भारत। हाँ तो मैंने आपको क्या बताया था कि सर यहां से सामान वाया लैंड मास भी जाता था, मतलब वाया लैंड रूट से भी यहां से व्यापार चल रहा है, और यहां से नाव में बैठ के यहां से भी चला जाते थे रेड सी वाले एरिया से। लेकिन पता है प्रॉब्लम क्या हुई? प्रॉब्लम पता है क्या हुई? यहां से सारा सामान जा रहा था, जा रहा था यूरोप के अंदर। बेटा 1453 के अंदर यहां पे एक देश आता है टर्की। हाँ तो टर्की ने पता है क्या करा, यहां पर एक सल्तनत स्टेब्लिश करी, यहां पर एक डायनेस्टी स्टेब्लिश करी जिसको बोलते हैं उस्मानिया सल्तनत, या इसी को बोलते हैं ऑटोमन एम्पायर। ऑटोमन एम्पायर या इसी को हिंदी में बोलते हैं उस्मानिया सल्तनत। ठीक है, तो ऑटोमन एम्पायर ने क्या करा, यहां पर क्या करा इस बंदे ने, जो भी यहां से व्यापार होता था ना, जो भी व्यापार होता था यहां से, उसके ऊपर टैक्स लगाना ज्यादा शुरू कर दिया। क्यों? क्योंकि अब ये एरिया ऑटोमन एम्पायर के कंट्रोल में आ गया, तो वो इस रूट से जब सामान जाएगा तो वो ऑब्वियसली उसके ऊपर टैक्स लेगा। तो जो सामान भारत के अंदर सौ रुपए से ये खरीदते थे, वही सामान को यूरोप के अंदर बेटा क्या होता था, हजार रुपए में बेचा जाता था। नौ सौ रुपए प्रॉफिट केवल ये बीच के ऑटोमन एम्पायर वाले खाते थे, नौ सौ रुपए प्रॉफिट खा रहे हैं। यहां से एक रुपए का पेन जा रहा है, यूरोप के अंदर सौ रुपए का बिक रहा है, बताओ क्या करेंगे। तो ऑटोमन एम्पायर का यहां पर दबदबा हो गया। उसने क्या करा, यहां से सारा का सारा ये जो व्यापार होता था इसके उसके ऊपर अपना कंट्रोल कर लिया। तो इससे दिक्कत किसको हुई? इससे दिक्कत सर यूरोपियन देशों को हुई, क्योंकि जो सामान भारत से जा रहा है उसको कितना पैसा देना पड़ रहा है, क्योंकि ऑटोमन एम्पायर वाले ने ये रास्ता ही रोक दिया कि अगर हमें पैसा नहीं दोगे, अगर हमें टैक्स नहीं दोगे तो हम तुम्हें व्यापार नहीं करने देंगे। इसीलिए भारत के अंदर इनका आना जरूरी था कि भाई साहब ढूंढो रास्ता भारत जाने का। तब जाके वो वहां से वास्को डिगामा निकला था, क्रिस्टोफर कोलंबस निकला था, बार्थोमेल्यू डियाज निकला था। क्यों निकले थे? भारत के अंदर रास्ता ढूंढने के लिए कि भारत जाना है। क्यों जाना है? काली मिर्च चाहिए, टेक्सटाइल चाहिए, जो भारत से सामान आ रहा है सस्ते रूप में चाहिए। तो ट्रांजिशन फेज है ये, भारत का रास्ता ढूंढने के लिए ये सारे लोग निकले थे। ठीक है, तो ये जो लाइन लिखी है, in sixteen seventeen century European countries were searching for spices and textiles where which were popular in West Asia and Europe. तो वो सारा का सारा सामान तो भारत से जाता था, लेकिन ऑटोमन एम्पायर की वजह से ये सब हो नहीं पाया। तो इस चक्कर में क्या हुआ, भारत के अंदर ये अलग अलग रास्ता ढूंढ के आएंगे। ठीक है, English, Dutch and French form East India Company in order to expand their commercial activities. तो ऐसे ही अब क्या होगा, यूरोपियन देश क्या है भारत के अंदर आएंगे और यहां पर अपनी वेयर हाउसेस, फैक्ट्रीज वगैरह खोलनी शुरू करेंगे ताकि इनका धंधा पानी बढ़िया चल सके और ऑटोमन वालों को टैक्स से बचाया जा सके ताकि उनको ज्यादा पैसा ना मिले। <coughs> उसके बाद naval supremacy of European companies. अब ये यूरोपियन कंपनीज भारत के अंदर आ रही है, फैक्ट्रीज स्टैब्लिश कर रही है और गोदाम बना रही है। सर इतनी कैसे पावर आ गई कि, कि एक दूसरे देश का आदमी, एक दूसरे देश की प्राइवेट कंपनी भारत के अंदर भारत के अंदर आ गई और उसने इतना डेवलपमेंट कर लिया, उसने हमारे ऊपर शासन कर लिया। तो द मेन रीजन इज ये लोग नेवल पावर हुआ करते थे। जैसे उस टाइम पर fourteen fifteen century, fourteen fifteen century, fifteen sixteen century के आसपास ये आपका पोर्चुगीज पोर्चुगल हो गया, आपका स्पेन हो गया, ठीक है, ये देश ऐसे, ये दोनों पर्टिकुलर देश नेवल पावर हुआ करते थे बहुत बड़ी। सर ब्रिटिश क्या कर रहा था इस टाइम पर? ब्रिटिश कुछ नहीं, लकड़ियां काट रहा था। इस समय ब्रिटेन का कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ था। ब्रिटेन का डेवलपमेंट तो बाद में हुआ है, 1600 के बाद, जब वो भारत के अंदर आए थे 1608 के अंदर, तब जाके ब्रिटेन का डेवलपमेंट हुआ है। उससे पहले तो पोर्चुगल बड़ी पावर हुआ करती थी और स्पेन बड़ी पावर हुआ करती थी। तो ये लोग आपस में लड़ने लगे, क्यों? कि भैया हमें जाना है भारत और हम सारा का सारा धंधा पानी चलाएंगे, तो आपस में भी लड़ रहे हैं और रास्ता भी ढूंढ रहे हैं क्योंकि व्यापार करना है, पैसा छापना है। तो ये सब क्यों हो पा रहा है? क्योंकि ये बड़ी बड़ी नौसेना की शक्ति हुआ करती थी इनके पास, ठीक है। नेवल नेवल बैटल्स लड़ी है इन लोगों ने बहुत ज्यादा। Initially, great Indian traders like Mullah Abdul Ghafoor and Virji Vora, who owned large number of ships, competed with them. तो इस टाइम पर जब ये लोग भारत के अंदर अपनी अपनी कंपनियां बना के आए, भारत के अंदर कंपनियां बना के आए, उस टाइम पर भारत के अंदर को ऐसी कौन सी कम्युनिटी थी जो बेसिकली <coughs> शिपिंग इंडस्ट्री से जुड़ी हुई थी, जिनके पास बहुत सारे शिप्स हुआ करते थे? Indian traders like Mulla Abdul Ghafoor, ये एक मर्चेंट हुआ करता था, इसके पास सैकड़ों जहाज हुआ करते थे, ट्रेड एंड कॉमर्स चला रहा है। ऐसे ही एक विरजी वोहरा नाम के व्यक्ति हुआ करते थे, इनकी शिपिंग इंडस्ट्री चलती थी और ये पोर्चुगीज से और बाकी यूरोपियन देशों से बेसिकली कंपटीशन करती थी व्यापार के अंदर, नेवी के अंदर। उसके बाद European companies use their naval power to gain control of the sea routes. European companies ने अपनी नेवी की पावर की यूज करी और पूरे के पूरे समुद्री एरिया पर अपना दबदबा फैला लिया। तो सर आपने तो अभी बताया कि इन लोगों के पास भी तो नेवी थी। हाँ बिल्कुल थी, लेकिन द थिंग इज जो यूरोपियन देश है ना, उनकी बोट्स के ऊपर बेटा लगे हुए थे कैनन्स। क्या लगे हुए थे? तोप। तो होगा क्या सर, हमारे पास तो तोप है ही नहीं, ये जो जो गफूर है या जो विरजी वोरा है, इनकी नाव में तो तोप है ही नहीं। तो सपोज करो ये आपका लैंड मास है, यहां पर विरजी वोरा की बोट खड़ी हुई है एक, ठीक है, तो और यहां पर पोर्चुगल वाला है। अब पोर्चुगल के पास तो सर तोप भी है, तो वो यहां से तोप का गोला मारेंगे और इनका धुआं धुआं कर देंगे फिर। और भारत की नाव में तो है ही नहीं सर तोप, बताओ क्या करें फिर। इस वजह से यूरोपियन कंट्रोल बढ़ गया क्योंकि उनके पास तोप हुआ करती थी, तो उन्होंने इन सबको डिस्ट्रॉय कर दिया फिर धीरे धीरे।
ठीक है, उसके बाद ultimately English emerged as the most successful commercial and political power. तो इन सारी यूरोपियन देशों में जैसे सबसे पहले आपका कौन आया, सबसे पहले आपके पोर्चुगीज आए, उसके बाद आपके डच आए, उसके बाद आपकी इंग्लिश मतलब ब्रिटेन आएगा, and the last one is France. अगर लिखना चाहो कि भारत के अंदर कब कब आए थे, तो पोर्चुगीज आया था बेटा 1498 के अंदर, डच भारत के अंदर आए थे लगभग लगभग आपका 1602 के अंदर, ब्रिटेन आया था भारत के अंदर 1608 के अंदर, और फ्रांस आया था भारत के अंदर 1664 के अंदर। ठीक है, तो ये आपके साल हैं, ये आपके ईयर्स हैं जब आपकी अलग अलग यूरोपियन शक्तियां आई, और अल्टीमेटली इनमें से जो ब्रिटेन था वो सबसे ज्यादा पावरफुल फिगर निकल के आया। ठीक है, इन्होंने इन सारी शक्तियों को भी खत्म किया और भारत के जो नेटिव, जो यहाँ के लोकल रजवाड़े हुआ करते थे, उनको भी खत्म किया। इस तरीके से बेसिकली ब्रिटेन का, ये ईस्ट इंडिया कंपनी का डेवलपमेंट हुआ भारत के अंदर। उसके बाद emergence of textile industries. Textile industries was one of the important factor in the development of the medieval period या transition of the modern period. Textile बहुत ज्यादा था भारत से, ठीक है, बहुत ज्यादा था यहाँ से, कॉटन वगैरह। तो the spurt in demand for good like textile led to great expansion of the craft of spinning, weaving, bleaching. अब कपड़ों के डेवलपमेंट में ही बहुत सारे प्रोसेस होते हैं। अब क्योंकि कपड़े की डिमांड इतनी ज्यादा थी वेस्टर्न देशों के अंदर, वेस्ट एशिया के अंदर, तो उसी तरीके का एक्सपेंशन हुआ इस सोसाइटी के अंदर, इस वाले प्रोसेस के अंदर, जहां पर स्पिनिंग इंडस्ट्रीज निकल के आई, कपड़ा बुनने की मशीन की, वीविंग हाथ से जो सिलते थे, ब्लीचिंग मतलब कलरिंग एजेंट जो कलर अलग अलग चढ़ाए जाते हैं कपड़ों के ऊपर, डाइंग होता है, ठीक है, with more and more people taking up them. अब क्योंकि इसमें पैसा बहुत आ रहा था, क्योंकि डिमांड थी, तो सारे के सारे लोग यही काम करने लगे। जब यही काम करने लगे तो इनके पास पैसा आने लगा, ठीक है। तो टेक्सटाइल इंडस्ट्री बहुत ग्रो करी थी। Indian textile design became increasingly refined. अब भारत का तो भाई पूछो ही मत यार, कल्चर और हैंडलूम्स इतने फाइन क्लोथ हुआ करते थे, पूछो मत। और इंडिया की इसी इसी कल्चर एक्टिविटीज की वजह से बहुत डिमांड हुआ करती थी यहाँ की चीजों की, लेकिन ब्रिटिशर्स ने सब बर्बाद कर दिया। उसके बाद decline of the independence of the craft person. तो इन लोगों का डिक्लाइन कैसे हुआ जब इतना बढ़िया सब मामला चल रहा था? तो अब ब्रिटिशर्स इस तरीके के कानून लेके आने लगे, इस तरीके की पॉलिसीज लाने लगे कि ये जो आ, जो सामान, जो बेसिकली ये जितने भी आर्ट एंड क्राफ्ट वाले जो आर्टिस्ट हुआ करते थे, जो भी ये कपड़ा बुनने का काम कर रहे हैं, जिनकी मशीनें हुआ हुआ करती थी, उनके ऊपर टैक्स लगाना शुरू कर दिया। कहते हैं कि अगर आपको कोई चीज बनानी है तो आप हमारे कहे से ही बनाओगे। जैसे जब ब्रिटिशर्स पहले भारत के अंदर आए थे, जब वो बड़ी पावर नहीं थी, तो उन्हें वेटिंग लाइन में लगना पड़ता था। कैसे कि भाई आंध्र प्रदेश के अंदर एक व्यापारी बैठा हुआ है जो बढ़िया रेशम का रुमाल बनाता है, तो ब्रिटिश आएगा कि भैया हमारे राजा को रेशम के पंद्रह रुमाल चाहिए। यहां का जो हमारा लोकल मर्चेंट हुआ करता था, लोकल व्यापारी होता था, वो कहता था कि भाई साहब बीस दिन बाद आना और एडवांस में पैसा देके जाओ, बीस दिन के बाद डिलीवरी दूंगा मैं। इतना इंपॉर्टेंस हुआ करता था इन छोटे छोटे व्यापारियों का। लेकिन जैसे जैसे टाइम के साथ ईस्ट इंडिया कंपनी की पावर बढ़ी, अब ईस्ट इंडिया कंपनी इनको डिक्टेट करने लगी कि अब तुम रुमाल नहीं बनाओगे, अब तुम चद्दर बनाओगे। तो फिर बताओ चद्दर बनाने लगी क्योंकि चद्दर का वहां पे डिमांड आती थी। तो जो यहां की जो नेटिव इंडस्ट्रीज हुआ करती थी उनको खत्म कर दिया गया, और जो मना करता था उनकी इंडस्ट्रीज तोड़ दी जाती थी। अगर कोई काम कर भी रहा है तो उनके बेसिकली टैक्स लगा दिया जाता था उनके ऊपर कि नहीं आप ये ऐसे नहीं कर सकते, आप ये वैसे नहीं कर सकते। नेक्स्ट, अब क्योंकि ये अब साथ ही साथ इस टाइम पर ब्रिटेन के अंदर चल रहा है इंडस्ट्रियलाइजेशन, वो लोग यहां से सारा का सारा रॉ मटेरियल लेके जाते थे, जैसे यहां से सारा का सारा कॉटन रुई ले गए और फिर क्या करेंगे, रुई भारत से लेके जाएंगे और वहां ब्रिटेन के अंदर जो मशीनें लगी हुई हैं वहां पर वो उसका डेवलप करेंगे कपड़ा, और फिर उसी बनी यहां से कॉटन लेके जाएंगे, वहां ब्रिटेन के अंदर जो मशीन लगी हुई है वहां से वो उसकी शर्ट बनाएंगे और उसी शर्ट को भारत के अंदर वापस भेज देंगे। तो यार तुम खुद देखो, अगर कोई चीज मशीन से बनती है तो उसकी प्रोडक्टिविटी ज्यादा हो जाती है, क्वांटिटी ज्यादा आती है। अगर एक आदमी एक साड़ी अगर साड़ी बनाएगा एक दिन में, अगर हाथ से बनाएगा तो ज्यादा ज्यादा एक या पांच बना पाएगा, लेकिन अगर उसी चीज को आप मशीन से करोगे तो वो तो सौ साड़ियां बना देगा। और जब भी क्वांटिटी बढ़ती है किसी चीज की तो उसका प्राइस कम हो जाता है। तो यहां पर जो हमारे लोकल व्यापारी हुआ करते थे, जो भी यहां पर वो सामान वगैरह बनाते थे, वो सारा का सारा सामान डिक्लाइन होने लगा कि भाई अब तो मशीन से इतना सारा सामान बन रहा है तो हमारा कोई सामान खरीद ही नहीं रहा है। इस चक्कर में डिक्लाइन हो गया सारा। ऊपर से अब ये नॉलेज सिस्टम जो आर्टिस्ट हुआ करते थे, जो इतने बढ़िया आइटम्स बना रहे हैं, ये आगे शिफ्ट ना हो, आगे ट्रांसफर ना हो किसी के पास, तो उनके अंगूठे काट दिए गए कि ताकि ये आगे कुछ कर ही ना पाए। इस तरीके से भारत को डी इंडस्ट्रियलाइज करा ब्रिटेन वालों ने। ठीक है, खैर तो इनका क्राफ्ट पर्सन का डिक्लाइन इस तरीके से शुरू होता है आपका। Weavers no longer had the liberty for selling their own clothes, मतलब जो भी कपड़ा बनाते थे इनको कोई लिबर्टी ही नहीं हुआ करती थी, या जिस पैटर्न में जिस तरीके से बनाते थे ब्रिटिशर्स ने इनका सब डिक्लाइन कर दिया कि नहीं ऐसे नहीं बना सकते हो। और they had to reproduce the design supplied to them by the company agent, इन लोगों को वही डिजाइन बनाने दिया जाता था जो ब्रिटेन बोलता था। तो सारा का सारा गेम ही पलट दिया इन लोगों ने। ठीक है, इस तरीके से डिक्लाइन फेज स्टार्ट हुआ। नेक्स्ट आता है इसी के अंदर राइज ऑफ न्यू सिटीज। इसी के टाइम पर आपकी अलग अलग जो है वो सिटीज डेवलप होंगी, जैसे बॉम्बे, कैलकाटा, मद्रास। ठीक है, ये आपकी सिटीज डेवलप होने लगी। यहीं पर बेटा एक कॉन्सेप्ट आता है आपका, concept of black towns. Concept of black towns का मतलब craft and commerce underwent major changes as merchants and artist were moved to black towns established by European companies in these cities. होता क्या था, कि अब ये ब्रिटिशर्स लोग क्या कर रहे हैं, ये लोग अपने हिसाब से सब चीज करवा रहे हैं, अपने हिसाब से हर काम करवा रहे हैं। तो जितने भी हमारे आर्टिस्ट हुआ करते थे जो जो ये कपड़ा बुनने का काम कर रहे हैं, इन सबको एक जगह से उठा के दूसरी जगह मूव कर दिया ब्रिटिशर्स ने, ताकि ये इन्हीं के हिसाब से काम कर सके। तो बेटा इन्हीं को बोलते हैं ब्लैक टाउन्स, ठीक है, याद रखना ब्लैक टाउन्स का कॉन्सेप्ट क्या है कि जो आपके जो अलग अलग आर्टिस्ट जो व्यापारी हुआ करते थे वो ब्रिटिशर्स के हिसाब से काम कर पाए, तो इन लोगों को अपनी ही जगह से मूव करके दूसरी जगह पहुंचा दिया, उन्हें ही बोलते हैं black towns. The blacks और native traders and craft person were confined here while white rulers occupied the superior residencies of Fort George. तो होगा क्या, ये लोग खुद जो ब्रिटिश लोग हुआ करते थे ये लोग खुद बड़े बड़े किलों के अंदर रहना शुरू करेंगे, अपनी आर्मी लेके आएंगे और यहाँ के जो लोकल व्यापारी होते थे उनको भगा दिया जाएगा कि जाओ ब्लैक टाउन में रहो जाके। इस तरीके से सारा सिस्टम बर्बाद होने लगा, ठीक है। है, अगर एक फैक्चुअल और देख लो, ये जो सेंट जॉर्ज फोर्ट है ना बेटा, सेंट जॉर्ज फोर्ट मद्रास के अंदर आपका बेसिकली बनाना शुरू किया था 1639 के अंदर, और इसको बनाने वाले बंदे का नाम था फ्रांसिस डे, मतलब इसने इनॉग्रेशन करवाया था इसका, फ्रांसिस डे, ठीक है, इस बंदे ने शुरू करवाया था ये। और अगर फोर्ट विलियम की बात करें हम, जो बंगाल के अंदर बनाया गया था, ये आपका बनाया गया था लगभग लगभग 1690 के अंदर, और इसको जो बनवाया गया था उस बंदे का नाम था जॉब चर्नॉक, जॉब चर्नॉक। कभी कभी सवाल किस तरीके का आएगा, आपको चार किलो का या चार फोर्ट का नाम लिख दिया जाएगा और फिर या तो पूछेंगे कि वो कौन से साल में बना है या फिर उसको कौन से ऑफिशियल ने बनवाया है। तो कभी-कभी इसके ऊपर मैच the column आ सकता है, क्योंकि मैं तो अपने मॉक क्वेश्चंस के अंदर ऐसे सवाल डालता हूं क्योंकि एक दो आ चुके हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट आप फैक्ट याद रख सकते हो। फ्रांसिस डे ने 1639 के अंदर सेंट जॉर्ज फोर्ट बनवाया मद्रास के अंदर, और जॉब चर्नोक ने 1690 के अंदर, 1690 के अंदर विलियम बनवाया बंगाल के अंदर, ठीक है। तो इस चैप्टर के अंदर इतना ही था, लेकिन अभी कुछ कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट बचे हैं तो वो भी पढ़ने हैं। जैसे वास्को डी गामा का नाम तो सभी ने सुना है, कौन था सर? एक पोर्चुगीज सेलर हुआ करता था जो अफ्रीकन कोस्ट पे गया पहले और फिर वहां से वो भारत आएगा, ठीक है। His first journey took more than a year, जब वो भारत आ रहा था तो उसको एक साल लग गया आने में, ठीक है। और फाइनली 1498 के अंदर वो कैलिकट, मतलब केरल के एक कोस्टल एरिया कैलिकट पे पहुंचेगा और फिर उसके बाद ये लिस्बन वापस अपने देश चला जाएगा। तो जब ये आ रहा था तो ये चार नाव में आया था, इसके भाई अकेला बंदा नहीं आता कभी भी, ठीक है। तो इसके साथ चार बोट आ रही थी, उनमें से बेटा दो ही आ पाई, ठीक है, दो ही आ पाई। 170 आदमी को लेकर चला था ये, केवल चौवन ही सरवाइव कर पाए। क्यों? अरे रास्ता ही नहीं पता ना भाई, तो बीच में मानसून की हवाएं चल रही हैं या अलग अलग वेव्स चल रही हैं, लहरें चल रही है, कोई बड़ी लहर आ गई, डूब गई बोट। भारत आने के लिए इतना कष्ट झेला इन लोगों ने।
ठीक है। और फिर इन्हीं को देखते हुए बाद में डच आएंगे, इंग्लिश आएंगे और फ्रांस से आपके अलग अलग व्यापारी लोग आएंगे भारत के अंदर। सबसे पहले आपको नाम याद रखना है वास्को डी गामा आया था पोर्चुगीज। उसके बाद नेक्स्ट एक पॉइंट दे रखा है क्रिस्टोफर कोलंबस। अब ये जो क्रिस्टोफर कोलंबस है ये भाई भी निकला कि भैया मैं भी जाऊंगा रास्ता ढूंढने के लिए। तो on the assumption that earth was round, he and Italian decided to sail westward according to sorry in the Atlantic Ocean. अब होगा क्या कि असल में क्रिस्टोफर कोलंबस जो था ना, ये सबसे पहले भारत आने के लिए ही निकला था, लेकिन हुआ क्या, इसको पता ही नहीं था कि समुद्र के अंदर लहरें भी चलती हैं और वो एक जगह से दूसरी जगह लेके जा सकती है। तो इस भाई को आना तो भारत था, लेकिन ये पहुंच अमेरिका गया। कहा? West Indies. तो वहां जाके वहां पहुंच गया, इसे लगा ये इंडिया पहुंच गया, तो इसीलिए वहां के लोगों को रेड इंडियंस बोला जाने लगा। आज के टाइम पर भी आपने नाम सुना होगा रेड इंडियंस, वो इसीलिए क्योंकि इसे लगा कि ये इंडिया के किसी दूसरे कोने पे पहुंच गए, लेकिन इसको नहीं पता था कि भाई ये इंडिया का कोई दूसरा कोना नहीं है, बल्कि ये क्या है, ये एक आपका बेसिकली एक सेकंड यार डिस्टर्ब मत करो, हाँ बोलो, ठीक है ठीक है। तो क्रिस्टोफर कोलंबस आपका बेसिकली अमेरिका पहुंच गया, वो भारत आ रहा था लेकिन पहुंच अमेरिका गया अटलांटिक ओशन क्रॉस करके। He landed in West Indies which due to the name confusion in 1492। और फिर उसके बाद बहुत सारे स्पेन से और पोर्चुगल से लोग बेसिकली अमेरिका जाएंगे, वहां जाके अपनी अपनी कॉलोनीज एस्टेब्लिश करेंगे। <coughs> तो क्रिस्टोफर कोलंबस जो है वो अमेरिका पहुंच गया। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है lost wax technique. Lost wax technique क्या होता है, बेसिकली क्या होता है, एक सबसे पहले ये देखो ब्रॉन्ज किस चीज का बनता है सर, आपका कॉपर को और टिन को जब आप मिलाते हो तो ब्रॉन्ज एक अलॉय बनता है। हाँ सर इतना तो हमें पता है। उसके बाद क्या करेंगे सर, जब भी कोई मूर्ति बनानी होती है ना तो सबसे पहले एक मोम लेंगे, जो जो मिट्टी होती है ना, मिट्टी के ऊपर सबसे पहले आकृति बनाई जाएगी, ठीक है, मिट्टी की। फिर क्या होगा, उसको जलाया जाएगा, ठीक है, उसके अंदर मोम भर दिया जाएगा और फिर ऊपर से पिघला हुआ ब्रॉन्ज, पिघला हुआ ब्रॉन्ज उस छेद में से डाला जाएगा तो मोम तो पिघल के बाहर आ जाएगा, और जहां जहां मोम था वहां वहां अब वो ब्रॉन्ज चला गया, ब्रॉन्ज चला गया तो क्या होगा, वहां पर आपका बेसिकली उस वो शेप ले लेगा मोम की और उसी के तरीके से आपकी मूर्तियां बनती थी। यही टेक्निक हड़प्पा वाले भी यूज करते थे, ठीक है। क्या करते थे कि सबसे पहले मोम की एक आकृति बनाई जाएगी, उसके चारों तरफ मिट्टी लपेटी जाएगी और फिर उसको गर्म किया जाएगा। जैसे ही गर्म करोगे तो साइड में से एक छेद छोड़ दिया जाता था जिसमें ऊपर से गर्म पिघला हुआ लावा यानी ब्रॉन्ज पिघला हुआ डाल दिया जाता था। वो मोम को पिघला देगा और मोम तो नीचे से निकल जाएगा और ऊपर क्या हो जाएगा, आपकी पूरी की पूरी मूर्ति बन जाएगी। इसे ही बोलते हैं लॉस्ट वैक्स टेक्निक, ठीक है। लॉस्ट वैक्स टेक्निक ये आपकी एनसीईआरटी के अंदर दे रखा है, रीड करना है, इंटरेस्टिंग पॉइंट्स के अंदर दे रखा है ये।
उसके बाद काबुल, काबुल का भी इंपॉर्टेंस बढ़ने लगा। अफगानिस्तान के अंदर आपको काबुल देखने को मिलता है। Became commercially and politically important in sixteen century. Kabul and Kandahar were linked to silk route. क्यों इंपॉर्टेंट हुआ करता था? क्योंकि ये सिल्क रूट से जुड़ा हुआ था और सिल्क रूट से सबसे ज्यादा व्यापार चलता था वहां पे, ठीक है। उसके बाद ट्रेड इन हॉर्सेस, घोड़ों का व्यापार चल रहा है यहाँ पर। उसके बाद in seventeen century Jean Baptiste Tavernier, ये एक बेटा फ्रांस का एक मर्चेंट हुआ करता था, डायमंड मर्चेंट हुआ करता था, ये भारत के अंदर आएगा, ठीक है। और ये भी बता रहा है कि भैया काबुल के अंदर तो बहुत सारा ट्रेड एंड कॉमर्स चल रहा है, व्यापारी था ये एक। Camels carry dried dried fruits, dates, carpets. तो यहां पर जो भी सामान लेके जाया जाता था एक जगह एक जगह से दूसरी जगह पर, उसको ऊंटों के ऊपर बांध के लेके जाया जाता था। व्यापार बढ़िया लेवल पे चल रहा है यहाँ पर, ठीक है। Slaves were also brought from here for sale, यहां से बहुत सारे गुलामों को भी खरीदा जाता था <coughs> काबुल और अफगानिस्तान वाले एरिया में, ठीक है। उसके बाद the changing fortune of towns, किस तरीके से टाउन्स के अंदर चेंज आया। Towns like Ahmedabad went on major became commercial cities, ठीक है। जैसे थंजावुर हुआ करता था उसी तरीके से अलग अलग छोटे छोटे आपके टाउन्स डेवलप होने लगे, क्योंकि बहुत सारी कंपनीज आ चुकी हैं, उनके बीच में कंपटीशन चल रहा है अपना अपना धंधा पानी सेट करने के लिए। तो उसके एक फायदा तो हुआ कि चलो डेवलपमेंट हुआ थोड़ा बहुत, ऑल्दो ब्रिटिशर्स ने बाद में सारा वो खराब भी किया। मुर्शिदाबाद एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेस निकल के आया, ठीक है, बंगाल के अंदर हुआ करता था। कौन सी नदी के किनारे? भागीरथी नदी के किनारे, जिसका प्रोमिनेंस बढ़ा। क्यों? क्योंकि सिल्क रूट से जो भी सामान आ रहा है वो सारा आ, ये आपका प्यारा भारत, यहां से सिल्क रूट है, ठीक है, जो चाइना से यूरोप तक कनेक्ट हो रहा है। इसी सिल्क रूट से यहाँ काबुल और कांधार से भारत के अंदर आएंगे लोग और यहां से साउथ ईस्ट एशिया चले जाएंगे। तो ये पूरा का पूरा सर्किट चल रहा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, आपका सारा सामान एक जगह से दूसरी जगह पहुंच रहा है। It decline as the weaver faced competition from cheap mill. इसका डिक्लाइन क्यों हुआ? क्योंकि अब मशीनीकरण हो चुका है इंग्लैंड के अंदर, और इस चक्कर में यहाँ के जो हाथ से लोग बनाते थे सामान वो सब नहीं खरीद रहे अब, क्योंकि उस महंगे भी हुआ करते थे और क्वांटिटी भी कम हुआ करती थी उसकी। Portuguese traveller Domingo Paes visited Hampi in sixteen century, ठीक है, सिक्सटीन सेंचुरी। इसके बारे में हम और पढ़ेंगे जब हम मॉडर्न हिस्ट्री स्टार्ट करेंगे। उसके बाद हुंडी के बारे में ऑलरेडी पढ़ ही चुके हैं, और विजयनगर के बारे में बात करी गई है। जैसे मैंने आपको बताया था ना, बहुत सारे टैंक्स बनाए जाते थे, कैनाल्स बनाए जाते थे इरिगेशन के लिए। तो विजयनगर के अंदर ऐसे ही एक आपका है अनंत राज सागर डैम, जो कि कितना बड़ा है, 1.37 किलोमीटर बड़ा है भाई साहब, पूछो ही मत। कौन सी नदी के किनारे है? मालदेवी नदी के किनारे पे बना रखा है ये। और Krishnadevaraya built a huge stone embankment with the two hills. जो कृष्णदेव राय जो कृष्णदेव राय आपके राजा हुआ करते थे विजयनगर के, उन्होंने यहीं पर क्या करा, एक बहुत बड़ी सी दीवार बनवाई जिसे कहते हैं एम्बैंकमेंट। क्यों बनवाई? ताकि जो नदी का पानी है वो शहरों के अंदर फैल ना जाए, बाढ़ की वजह से कहीं गांव डूब ना जाए, इसीलिए दीवार बनाई गई ताकि वो पानी को रोक सके, ठीक है। और फिर यहीं से बहुत सारे चैनल्स, बहुत सारी नालियां बनाई जाएंगी, जिससे अल्टीमेटली आपके गार्डन्स में पानी जाएगा, आपके इरिगेशन फसल को पानी जाएगा, ये सब चीजें बनाई गई यहाँ।
ठीक है, हुंडी के बारे में ऑलरेडी पढ़ ही चुके हैं। तो ये वाला आपका चैप्टर नंबर सिक्स होता है आज खत्म। आप लोगों से मैं हर बार यही रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज आप लोग क्या करो, चैप्टर को रीड करो, ठीक है। रीड करने से ही आपको चीजें याद होंगी। और कल नेक्स्ट जो हमारा चैप्टर रहेगा वो रहेगा चैप्टर नंबर सेवन। और जैसे ये क्लास स्टार्ट हुई थी मैंने आपको बताया था कि सिर्फ ये दोनों चैप्टर जो है जो मैं प्रीमियर करूंगा, उसके बाद से जो चैप्टर नंबर एट होगा हम वापस उस पर बेसिकली अपना लाइफ पे आ जाऊंगा मैं, ठीक है। बस तब तक के लिए मेरे साथ बने रहो और रीड करते रहो, तैयारी बढ़िया रूप से करते रहो, ध्यान रखो अपना। जय हिंद एवरीवन।